नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमन चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, आज 14 नवंबर है और 14 नवंबर को हम सेलिब्रेट करते हैं हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री Pt jawaharlal nehru के जन्म दिवस के रूप में। Pt jawaharlal nehru को बच्चों से काफ़ी लगाव था, उनको बच्चे काफ़ी लेटर्स लिखते थे, वो उनके लेटर्स का रिप्लाई भी करते थे और उनके इस प्रेम की वजह से उनको chacha nehru के नाम से भी जाना जाता था और उनके जन्म दिवस को Children's day के रूप में मनाया जाता है। ये बात आप शायद जानते भी होंगे। Pandit Nehru जो कि एक स्वतंत्रता सेनानी भी थे और भारत की आज़ादी के बाद वो प्रधानमंत्री रहे और भारत के सबसे लंबे समय तक वो प्रधानमंत्री रहे। 17 वर्षों तक उन्होंने भारत के प्रधानमंत्री के पद को संभाला, जो कि सबसे लंबा पीरियड है। अगर हम भारत के प्रधानमंत्रियों की बात करें तो ये सभी लोग भारत के प्रधानमंत्री रहे हैं, Pt jawaharlal nehru से नरेंद्र मोदी जी तक, जो कि अभी करंट प्रधानमंत्री हैं। ये सभी वो लोग हैं जिन्होंने भारत को एक Prime Minister के तौर पे सर्व किया है, जिसमें Pt jawaharlal nehru पहले थे और सबसे लंबे समय तक सर्व करने वाले व्यक्ति थे। इनका जीवन कैसा रहा, इनकी बायोग्राफी में हमें बहुत कुछ पढ़ने को मिलेगा, क्योंकि भारत की आज़ादी से पहले जो फ्रीडम स्ट्रगल रहा उसमें भी इनका कंट्रीब्यूशन रहा और उसके बाद आधुनिक भारत किस दिशा में जाएगा उसमें भी इनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही, क्योंकि ये पहले लीडर थे और सरकार के एकदम मुखिया थे। तो इसीलिए इनको the architect of modern india भी कहा जाता है, आधुनिक भारत का निर्माता। और ऐसा क्यों? क्योंकि जो व्यक्ति 17 साल तक आज़ाद भारत की बागडोर को संभाल के रख रहा है, वही ये तय कर रहा था, वही ये पॉलिसीज़ बना रहा था कि भारत किस दिशा में जाएगा। उसकी इकोनॉमिक पॉलिसीज़, उसकी एग्रीकल्चरल पॉलिसीज़, उसकी फॉरेन पॉलिसीज़ भारत को एक नया दृष्टिकोण दे रही थी और एक नई दिशा दे रही थी। इसीलिए इनको Architect of modern india भी कहा जाता है। तो इनकी कंप्लीट बायोग्राफी हम यहाँ पे कवर करेंगे, इनकी पर्सनल लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ, इनका कंट्रीब्यूशन आज़ादी से पहले का भी और आज़ादी के बाद का भी, इनका क्रिटिसिज्म भी है कुछ चीज़ों में, इनको जो लोग नापसंद करते हैं, जिनकी पॉलिटिक्स इनके साथ मैच नहीं होती, वो किस चीज़ों के लिए इनको क्रिटिसाइज़ करते हैं और जो इनको प्रेज करते हैं वो किन चीज़ों के लिए प्रेज करते हैं, उन तमाम चीज़ों की यहाँ पे हम बात करेंगे। तो ये भारत के सभी प्रधानमंत्री हैं, उनका अपना अपना रोल रहा है, अपना अपना कंट्रीब्यूशन रहा है, उसमें Pandit Nehru भी हैं। Pandit Nehru भारत के इतिहास में एक बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण अध्याय हैं, जिनको कोई भी इग्नोर नहीं कर सकता, चाहे वो इनके समर्थक हों चाहे वो इनके विरोधी हों। तो इनको पढ़ना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहता है और पढ़ना भी चाहिए, क्योंकि भारत के पहले प्रधानमंत्री थे और इनकी किस तरीके की पॉलिसीज थी जिसकी वजह से हमारी विरासत ऐसे आगे बढ़ी। तो चलिए इनके बारे में बात करते हैं। तो इंडियन independence मूवमेंट या फ्रीडम स्ट्रगल जो था उसमें फ्रीडम फाइटर थे और भारत के पहले और लॉन्गेस्ट सर्विंग Prime Minister थे। ये तो एक बात आपको पता होनी चाहिए। इनका जन्म हुआ 14 नवंबर 1889 को, 1890 1889 में Allahabad में हुआ, जिसे आज के समय आप प्रयागराज कहते हैं। तो Allahabad में जन्म हुआ और उसके बाद इन्होंने उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ चौंसठ के बीच भारत को प्रधानमंत्री के तौर पे सर्व किया। इनका जो लिंक है, एसोसिएशन जो है पंडितों के साथ है, कश्मीरी पंडितों के साथ, कम्युनिटी के साथ, क्योंकि उसी फैमिली बैकग्राउंड से बिलोंग करते थे, इसलिए इनको Pandit Nehru भी कहा जाता है। इनके बारे में कई सारे मिथ्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं कि Pandit Nehru अलग-अलग, कोई कुछ क्लेम करता है कि उस फैमिली से आते थे, उस फैमिली से आते थे। तो उनके बारे में जो मिथ्स हैं उनके ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो बनाया था पिछले साल से पिछले साल उनके जन्मदिवस पे ही बनाया था मैंने कि मिथ बेस्ट है, बहुत सी चीज़ें हैं। Pandit Nehru की पॉलिसीज़ के आप समर्थक हों या क्रिटिसाइज़ करने वाले व्यक्ति हों, वो एक अलग बात है, लेकिन गलत दुष्प्रचार करना तो गलत ही है, चाहे वो किसी के बारे में भी हो। तो बहुत सारे मिथ्स हैं, बहुत सारी भ्रामक बातें उनके बारे में फैलती हैं, तो वो मैंने बताया था आपको। और chacha nehru के नाम से जानते हैं, इसलिए इनके जन्मदिवस को Children's day के रूप में भी मनाया जाता है, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। अब इनकी अर्ली लाइफ और फैमिली बैकग्राउंड के बारे में बात करते हैं। 14 नवंबर अठारह सौ नवासी को Allahabad में इनका जन्म होता है। इनके पिता का नाम था मोतीलाल नेहरू, जो कि एक सेल्फ मेड वेल्दी बैरिस्टर थे। बैरिस्टर यानी कि लॉयर थे, और जो व्यक्ति ब्रिटेन से लॉ की पढ़ाई करता है उसे बैरिस्टर कहा जाता है बेसिकली। तो बैरिस्टर थे और Kashmiri Pandit फैमिली से बिलोंग करते थे। और इनकी अगर फैमिली ट्री की बात करें तो इनके दादाजी का नाम था गंगाधर नेहरू, उनकी वाइफ का नाम था जेवारनी बाई, और उनसे जो बच्चे थे वो थे मोतीलाल नेहरू थे, नंदलाल नेहरू थे और पटरानी नेहरू थे। तीन बच्चे थे गंगाधर नेहरू के। उसमें मोतीलाल नेहरू की शादी जो है वो स्वरूप रानी से हुई। स्वरूप रानी और मोतीलाल नेहरू के जो बच्चे थे वो थे jawaharlal nehru, कृष्णा नेहरू और विजय लक्ष्मी पंडित। ये तीन इनके बच्चे थे, दो बहनें और एक भाई। फिर कमला नेहरू की जो शादी है वो होती है jawaharlal nehru से। कमला नाम था उनका, जो jawaharlal nehru की वाइफ थी। उनसे उनको एक बेटी होती है इंदिरा नेहरू, जो आगे चल के इंदिरा गांधी बन जाती हैं, क्योंकि उनकी शादी फिरोज गांधी से हो जाती है। फिरोज गांधी जो कि एक पारसी थे, जिन्होंने महात्मा गांधी के सरनेम को एक तरह से अडॉप्ट कर लिया था। उनका जो सरनेम था वो ये वाला गांधी नहीं था जो महात्मा गांधी का सरनेम लगता है। ये चीज़ें मैं आपको पहले से बता चुका हूँ सेपरेट वीडियोज़ में। तो यहाँ पे इंदिरा गांधी जो है आगे बनती हैं, तो ये भी आगे प्रधानमंत्री बनी। तो यहाँ पे नेहरू फैमिली जो है वो इस तरह से थी। अगर हम इनकी बात करें तो jawaharlal nehru, कृष्णा नेहरू, विजय लक्ष्मी पंडित, ये जो है तीनों भाई बहन थे। और उसके बाद इंदिरा गांधी अकेली संतान थी jawaharlal nehru और कमला नेहरू की। एक बेटा भी पैदा हुआ था लेकिन वो जी नहीं पाया, एक वीक में ही उसकी डेथ हो गई थी। कमला नेहरू को बेटा हुआ था जो उसकी। कमला नेहरू की भी जल्दी ही मृत्यु हो गई थी, jawaharlal nehru के साथ वो लंबे समय तक नहीं रह पाई। तो इनकी मदर का नाम स्वरूप रानी टुसु था और <clears throat> ये भी एक कश्मीरी ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करती थी। इनका लाहौर में जन्म हुआ था और लाहौर से फिर इनकी शादी हुई। तो मोतीलाल नेहरू की ये सेकंड वाइफ थी, पहली वाइफ जो थी उनकी पहले ही मृत्यु हो चुकी थी। तो बेसिकली मोतीलाल नेहरू और स्वरूप रानी के बच्चे थे कौन?
jawaharlal nehru, जवाहरलाल। उनकी बहन थी, जो बड़ी बहनें थी दोनों, विजय लक्ष्मी पंडित, जो आगे चल के पहली फीमेल प्रेसिडेंट बनी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की, ठीक है। तो ये भारत को रिप्रेजेंट कर रही थी वहाँ पे। उसके बाद इनकी जो यंगेस्ट सिस्टर थी कृष्णा, कृष्णा नेहरू, ये जो है एक राइटर बनी, इन्होंने काफ़ी सारी किताबें लिखी अपने भाई और बाकी चीज़ों के ऊपर, तो वो भी एक फेमस ऑथर थी। तो ये इनकी फैमिली है, ये हैं मोतीलाल नेहरू, ये हैं jawaharlal nehru, ये उनकी बहनें और ये और इनका परिवार जो है वो है, ठीक है। अब इनके चाइल्डहुड की बात करें तो नेहरू जी ने अपने जन्म बचपन के बारे में कुछ कुछ बातें लिखी हैं, उनकी जो बायोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी भी उन्होंने लिखी है और कुछ और किताबें भी लिखी हैं जिनकी हम आगे बात करेंगे। तो उन्होंने कहा है कि मेरा जो चाइल्डहुड था वो शेल्टर और अनइवेंटफुल था, मतलब बेसिकली उसमें ज़्यादा कुछ था नहीं, शेल्टर था, मैं, आ, घर में ही रहता था, कुछ बाहर कोई एक्टिविटी करता नहीं था, पिता के पास अच्छा खासा पैसा था, आनंद भवन में ये लोग रहते थे। आनंद भवन एक काफ़ी प्रिविलेज्ड घर माना जाता था, वहाँ पे कांग्रेस की काफ़ी सारी बैठकें भी होती थी। आनंद भवन में कई लोग जो है आके मिलते थे, क्योंकि मोतीलाल नेहरू भी एक माने हुए नेता थे और आगे चल के jawaharlal nehru भी एक बड़े लीडर बने, तो उनके घर में काफ़ी सारी मीटिंग्स होती थी और इनके पास अच्छा खासा पैसा था बेसिकली, तो अच्छा घर था, काफ़ी स्पेस थी उसमें और लोग वहाँ पे आते जाते रहते थे। इनके पापा ने इनके लिए प्राइवेट ट्यूटर्स वगैरह लगा रखे थे, इनको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं थी, तो ये सब चीज़ें इनको मिल रही थी। Basically he was born with the golden spoon, Nehru ji, ये बेसिकली बात है। उनको बचपन में साइंस और थियोसॉफी में इंटरेस्ट था और उन्होंने जो ट्यूटर थे टी ब्रूक्स, वो उनको ये सब चीज़ें पढ़ाते थे। फिर थर्टीन की एज आते आते उनको अपनी ट्यूटर में जो होम ट्यूशन मिलती थी उसमें इंटरेस्ट गुम होने लग गया। उनको लगा कि अब बाहर कहीं पढ़ना चाहिए। तो उस समय एनी बेसेंट से उनकी मुलाकात हुई और उन्होंने थियोसॉफिकल सोसाइटी से उनको इंट्रोड्यूस करवाया और उसके बाद वो पढ़ने के लिए लंदन भी चले गए। ट्रि-, कैम्ब्रिज ट्रिनिटी कॉलेज में उन्होंने दाखिला लिया, वहाँ पे उन्होंने साइंस की, अ, डिग्री ली, ग्रेजुएट किया उन्होंने, ऑनर्स की डिग्री ली 1910 में। उसके दौरान ही उन्होंने पॉलिटिक्स, इकोनॉमी, History, लिटरेचर ये सब चीज़ें भी पढ़ी, लेकिन इतना इंटरेस्ट उनको उस समय उसमें था नहीं, अ, उनको साइंस और थियोसॉफी में ही ज़्यादा इंटरेस्ट था। उस दौरान उन्होंने कई लेखकों को भी पढ़ा जिनका असर उनके व्यवहार पे, उनकी आइडियोलॉजी पे पड़ा, जिसमें बर्नार्ड शॉ हुए, एच जी गिल्स हुए, जॉन मा-, अ, मायनार्ड केन्स हुए, अ, बेटियार्ड रसल हुए, अ, लॉवेस डिक्सन्स हुए, मेरेथ टाउनसेंड्स हुए, ये हुए और आगे चल के कार्ल मार्क्स को भी उन्होंने पढ़ा है। तो इन तमाम पॉलिटिकल और फाइनेंशियल फिलोसोफर्स का उनके ऊपर असर पड़ा, जो कि असर जो है पड़ा तो वो भारत पे भी पड़ा ऑब्वियसली, क्योंकि वो आगे चल के भारत के लीडर बनते हैं। तो ये वो लोग थे जिन्होंने और जिनकी राइटिंग्स ने Pandit Nehru को इन्फ्लुएंस किया over the period of time.
उसके बाद 1910 में आगे चल के उन्होंने लॉ की पढ़ाई के लिए in temple in inner temple in college में दाखिला लिया और वहाँ पे लॉ की स्टडी करी। और आप जानते हैं कि भारत के जो शुरुआती लीडर्स थे उनमें से ज़्यादातर जो है वो लॉयर्स थे, बैरिस्टर्स थे। ब्रिटेन में पढ़ाई करके आया था कोई, कहीं से पढ़ाई करके आया था, चाहे वो सरदार पटेल हों, चाहे वो गांधी जी हों, चाहे वो नेहरू हों, चाहे वो भीमराव अंबेडकर हों। भीमराव अंबेडकर तो बहुत सारी डिग्री थी उनके पास, तो लॉ के अलावा भी बहुत सारी डिग्री थी, वो तो बहुत पढ़े लिखे व्यक्ति थे। तो इन्होंने यहाँ से डिग्रियाँ ली, ठीक है। फिर आगे चल के इन्होंने और भी चीज़ों में रिसर्च करी, फेबियन सोसाइटी स्कॉलर्स में ये पार्ट रहे उनका। और उसके बाद इनको 1912 में बार में बुलाया गया, मतलब बार काउंसिल जो होती है जहाँ पे ये एक तरह से बैरिस्टर बन चुके थे। तो ये इनकी उस समय की फ़ोटोज़ हैं जिसमें ये अपनी पढ़ाई कर रहे थे और बैरिस्टर की पढ़ाई करके वापस आए थे। सूट बूट पहनने वाले एक हाई क्लास व्यक्ति के तौर पे इनकी पहचान थी। और शुरुआती समय में वैसी ही पहचान थी, नेशनलिस्टिक मूवमेंट से नहीं जुड़े हुए थे। जैसे मैंने आपको पटेल साहब के बारे में बताया था वैसा ही चीज़ इनकी भी थी, अच्छे पढ़े लिखे थे व्यक्ति थे। तो शुरुआत में Allahabad हाई कोर्ट जो था वहाँ पे अगस्त 1912 में ये आके अपना लॉ का काम करने लग गए, वहाँ पे इनरोल किया, एडवोकेट बने और एक बैरिस्टर के तौर पे सेटल डाउन होने लगे शुरुआत में। लेकिन बाद में इन्होंने अपनी प्रोफेशन में बेसिकली जो कि लॉ का प्रोफेशन था इनका, एडवोकेसी का प्रोफेशन था, उसको छोड़ दिया क्योंकि इनको उसमें इंटरेस्ट नहीं था। इनके पिता को काफ़ी इंटरेस्ट था लेकिन इनको नहीं था, न तो इनको लॉ में प्रैक्टिस करनी थी, ना कंपनी ऑफ लॉयर्स में इंटरेस्ट था इनको। तो इनका अब जो है वो थोड़ा जो झुकाव है वो पॉलिटिक्स की तरफ हुआ, नेशनलिस्टिक पॉलिटिक्स की तरफ कि देश में क्या चल रहा है, देश के ऊपर ब्रिटिशर्स का रूल है, ब्रिटिशर्स का दबाव है और भारत एक कॉलोनी है, तो देश में जो पॉलिटिशियंस हैं, जो फ्रीडम स्ट्रगल के फाइटर हैं, वो क्या कर रहे हैं, इसमें उनका जो है ध्यान रहा। ज़्यादा लीगल प्रैक्टिसेस की तरफ से इन्होंने थोड़ा सा ध्यान भटका लिया। अब 1912 से 1938 के बीच में जो नेशनलिस्टिक मूवमेंट हुए उनमें Pandit Nehru का किस तरीके का योगदान था उसकी थोड़ी बात कर लेते हैं। तो उन्नीस सौ बारह तेरह में जो भारत आ गए थे, 1912 में आ गए थे, उसके बाद इन्होंने क्या किया कि indian national congress का पटना वाला जो सेशन है उसको अटेंड किया, एनुअल फंड। और इनके पिता जुड़े हुए थे indian national congress से, तो वो उन्होंने भी ज्वाइन किया। और उसके बाद इन्होंने पार्टी को ज्वाइन किया, जो उस समय पार्टी जो थी, आप जानते हैं कि कांग्रेस भी 1905 के बंगाल विभाजन के बाद एक तरह से कहीं ना कहीं फ्रिक्शन आ गया था, बट गया था, गरम दल नरम दल जो है मॉडरेट्स और जो एक्सट्रीमिस्ट थे उनके बीच में दरारें आ गई थी। और यहाँ पे इस समय पे कांग्रेस पे जो कंट्रोल था वो मेनली मॉडरेट्स का था। तो यहाँ पे मॉडरेट्स जैसे गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नारोजी और इनका कंट्रोल था, तो वो चला रहे थे कांग्रेस को। और उस समय ज़्यादातर जो है इनको एक तरह से इस तरह से देखा जाता था कि ये तो अपर क्लास फैमिली का एक शहजादा टाइप व्यक्ति है, कौन? नेहरू, इस तरह से देखा जाता था। फिर इसके बाद ये आए और उसके बाद महात्मा गांधी भी भारत आ चुके थे, तो महात्मा गांधी का भी काफ़ी इनके ऊपर सब एक तरह से इन्फ्लुएंस पड़ा, क्योंकि महात्मा गांधी के तो काफ़ी क्लोज थे, महात्मा गांधी को तो ये अपना गुरु मानते थे एक तरह से। और महात्मा गांधी भी over the period of time आप देखते हैं कि इनका पक्ष लेते नजर आते हैं। बहुत बार उन्होंने Pandit Nehru का सपोर्ट किया, समर्थन किया, चाहे वो कांग्रेस के किसी पद की बात हो, प्रेसिडेंट का इलेक्शन हो, चाहे वो और कोई बात हो, चाहे भारत का पहला प्रधानमंत्री बनने की रेस में किसको आगे किया जाएगा, तो गांधी जी ने इन्हीं का नाम लिया। तो गांधी जी को इन्होंने सपोर्ट किया था इंडियन सिविल राइट्स मूवमेंट में, शुरुआत में जो लेड किया जा रहा था उनके द्वारा। तो साउथ अफ्रीका में जो पहले करके आए थे गांधी जी, और उसके बाद भारत में आके वो जिस तरीके के सत्याग्रह कर रहे थे और जिस तरीके के सत्य और अहिंसा के ऊपर बेस्ड प्रोटेस्ट कर रहे थे, उनमें ये बिलोंग कर, उनके ऊपर इन्होंने साथ दिया। हालांकि शुरुआत में इनको कांग्रेस की इफेक्टिवनेस के ऊपर भरोसा नहीं था, डाउट था उन पर कि ये पार्टी किस दिशा में जा रही है, इससे क्या आज़ादी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, इसके ऊपर उनको पूरा पूरे तरह से एक तरह से वो नहीं था, भरोसा नहीं था, ये कह सकते हैं। तो इस तरह से चीज़ें हुई। <clears throat> उसके बाद इन्होंने ये चीज़ें देखी कि देखिए भारत में हो रहा है जो चीज़ें और ब्रिटिश कॉलोनीज में जो जो चीज़ें हो रही हैं वो अत्याचार तो है। ब्रिटिशर्स जो हैं बेसिकली भारतीयों का और अपनी कॉलोनीज में रहने वाले उन देशों के नागरिकों का शोषण तो कर रही हैं, तो बेसिकली उससे हमें किसी तरह से निजात पाना है, कैसे। उसके बाद फर्स्ट वर्ल्ड वॉर आ गया 1914 से 1918 के बीच में। आप जानते हैं कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चला, तो 1914-15 के बीच में इंडिया के अंदर क्या चल रहा था कि डिवाइडेड सिंपैथी थी, ये नहीं समझ में आ रहा था कि क्या करें, सपोर्ट करें कि नहीं करें, ब्रिटिशर्स को सपोर्ट करें या ब्रिटिशर्स के खिलाफ हो जाए। कुछ लोगों का ऐसा मानना था कि, और उनका मानना ठीक भी था कि हम ब्रिटिशर्स को क्यों सपोर्ट करें, ये लोग तो हम पे रूल कर रहे हैं, हम ब्रिटिशर्स का साथ देंगे अगर वर्ल्ड वॉर वन में तो हम ब्रिटिशर्स को ताकतवर कर रहे हैं, मजबूती दे रहे हैं उनको, और मजबूती देंगे तो वो हमारा देश क्यों छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे, सीधी सी बात है। लेकिन गांधी जी ने और कांग्रेस ने उस समय जो है इनका समर्थन दिया, बेसिकली ब्रिटिशर्स का साथ दिया और कहा कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भारतीय सोल्जर्स जो हैं वो ब्रिटेन की तरफ से लड़ेंगे और उसके बाद ब्रिटेन जो है वो भारत को उसके बदले में सेल्फ ऑटोनॉमी देगा, कहीं ना कहीं डोमिनियन स्टेटस देगा। इस समय भी कांग्रेस इस चीज़ के लिए तैयार नहीं थी कि पूरी आज़ादी मिल जाएगी। कई लोगों का तो ऐसा मानना था कि जैसे कि बेसिकली मैं कहूँ गोपाल कृष्ण गोखले जो कि गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु थे, उन्होंने कहा था कि इस समय तो आज़ादी के बारे में सोचना भी पागलपन है, हम आज़ादी को हैंडल नहीं कर पाएंगे, इस तरीके की बातें थी। नेहरू इन चीज़ों में बिलोंग, बिलीव नहीं करते थे, उनके थोड़े रेडिकल ख्यालात थे, उनका मानना था कि आज़ादी हमें मिलनी चाहिए। उनका मिक्स फीलिंग सी बात थी क्योंकि वो गांधी जी को भी सपोर्ट करते थे गांधी जी गोपाल कृष्ण गोखले को भी सपोर्ट करते थे, तो गोखले मना कर रहे हैं तो गांधी मना कर रहे हैं, गांधी मना कर रहे हैं तो डाउट पैदा हो गया कहीं ना कहीं उनके मन में कि वर्ल्ड वॉर वन में करना क्या चाहिए भारतीय सैनिकों को। तो भारतीय सोल्जर्स गए ऑब्वियसली फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, ब्रिटेन की तरफ से लड़ाई लड़ी, ब्रिटेन और ब्रिटेन के जो अलाइड पावर्स थे वो जीते भी उस लड़ाई में, प्रथम विश्व युद्ध में। तो बेसिकली ये थी चीज़ें। और अगर नेहरू की सिंपैथी की अगर बात करें तो उनकी सिंपैथी कहीं ना कहीं फ्रांस के प्रति तो थी, और फ्रांस भी ब्रिटेन के ही खेमे में था। फ्रांस के कल्चर को वो काफ़ी एडमायर करते थे और फ्रांस के प्रति उनका एक सॉफ्ट रवैया था। तो ये चीज़ें थी। उसके बाद बेसिकली फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भारत ने पार्टिसिपेट लिया और उन्होंने इस दौरान नॉन कोऑपरेशन की जो पॉलिसी है उसका समर्थन किया था नेहरू ने कि बेसिकली हमें ब्रिटिशर्स को कोऑपरेट नहीं करना चाहिए और गवर्नमेंट पदों से हमें छोड़ छुटकारा पाना चाहिए, दे देना चाहिए, उनको इस्तीफा दे देना चाहिए और उनकी वस्तुओं का बहिष्कार करना चाहिए, जो कि गांधी जी की भी पॉलिसी थी। वो सब चीज़ें भी चल रही थी पैरेलली उनके माइंड में और कहीं ना कहीं वो इन चीज़ों को उठा भी रहे थे। लेकिन फिर भी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में कांग्रेस ने ये कहा और गांधी जी ने ये कहा और गोखले ने ये कहा कि भारतीय आर्मी ब्रिटिशर्स की तरफ से लड़ेगी, जो कि एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल डिसीजन था और उसको बहुत लोग क्रिटिसाइज करते हैं। ऑब्वियसली करें भी क्यों ना करें, क्योंकि भारतीय सैनिक ब्रिटेन के लिए लड़ते हुए क्यों शहादत पाएँ, क्यों मरे उनके लिए, ये तो ऑब्वियस बात है। तो ये चीज़ थी। उस समय उन्होंने इंडियन सिविल सर्विसेज को रेडिकुलेट किया, उनके ऊपर उन्होंने कहा कि देखिए ये बहुत बकवास चीज़ है, भारतीय सिविल सर्विस नाम है इसका और इसमें सब कुछ ब्रिटिशर्स का है, ब्रिटिशर्स का कंट्रोल है, बड़े पदों पे वो बैठते हैं, तो ये इंडियन सिविल सर्विस जो है ये बिल्कुल कामयाब नहीं है। उन्होंने कहा ये ना तो इंडियन है और ना ही कोई सिविल सर्विस है, ना सिविल है और ना ही सर्विस है, ऐसा कहा। इंडियन सिविल सर्विस के तीन शब्द शब्दों से बनाया ना, इंडियन सिविल और सर्विस, तो उन्होंने कहा ये ना तो इंडियन है, ना सिविल है और ना ही सर्विस है, तो इसको, इसके लिए हमें इसको बहिष्कार करना चाहिए। मोतीलाल नेहरू जो कि इनके पिता थे वो एक मॉडरेट लीडर थे और उनका मानना था कि अब जो है कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशंस की लिमिटेशंस हैं। उन्होंने अपने बेटे को भी कहा कि देखिए ऐसा है कि अभी हम पूरी आज़ादी हासिल नहीं कर पाएंगे, ये सब चीज़ें हैं। नेहरू अभी छोटे थे, नेहरू का अभी इतना ओरा नहीं था कांग्रेस में भी, तो उन्होंने उनको इन सब चीज़ों को मानना पड़ा और वो सब इन चीज़ों में ज़्यादा हो नहीं पाए। उसी इन चीज़ों को वो कन्विंस नहीं कर पाए कि भारतीय सेना को वहाँ भेजना चाहिए कि नहीं भेजना चाहिए, और वो पूरी तरह से खुद भी श्योर नहीं थे इस चीज़ को लेकर, वो मिक्स फीलिंग में थे। उसके बाद वो एग्रेसिव नेशनलिस्ट के खेमे में थोड़ा सा चले गए। उन्होंने होम रूल्स की जो डिमांड हो रही थी, जिसमें होम रूल लीग जो बन रही थी एनी बेसेंट और तिलक वगैरह ने बनाई थी, उनको सपोर्ट करने लग गए। जब 1915 में गोपाल कृष्ण गोखले की डेथ हो गई, उसके बाद में एंटी मॉडरेट लीडर्स जो थे एनी बेसेंट और बाल, बाल गंगाधर तिलक जैसे, उन्होंने नेशनलिस्टिक मूवमेंट को होम रूल की तरफ एक तरह से भेजने की कोशिश करी कि होम रूल हमें चाहिए। हमें बेसिकली ये कहेंगे कि हम ब्रिटिशर्स को कहेंगे कि हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, बेसिकली इससे अलावा कुछ नहीं चाहिए, डोमिनियन स्टेटस वगैरह कुछ नहीं। कि डोमिनियन स्टेटस में बेसिकली क्या होता है कि मान लीजिए भारत को डोमिनियन स्टेटस मिलता तो क्या होता कि भारत का प्रधानमंत्री होता, भारत का वित्त मंत्री होता, लेकिन भारत की सेना को कौन चलाता, ब्रिटिश चलाता, भारत की फॉरेन पॉलिसी पे किसका हक होता, ब्रिटिशर्स का होता। तो इस तरीके की चीज़ें थी जो कि कामयाब नहीं होती किसी भी देश के लिए, उसके ऊपर एक तरह से कठपुतली सरकार हो जाती है उस देश में। तो एनी बेसेंट, बाल गंगाधर तिलक जैसे लोगों का, और स्पेशली बाल गंगाधर तिलक जिन्होंने ये कहा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, उन जैसे लोगों ने कहा कि पूर्ण स्वराज चाहिए, बेसिकली ये बात रही। तो कहीं ना कहीं 1915 में इनके आइडियाज़ को रिजेक्ट कर दिया गया, हालांकि पूर्ण स्वराज के आइडियाज़ वगैरह को, कि नहीं अभी देश इस चीज़ के लिए प्रिपेयर नहीं है। कांग्रेस के नरम दल के जो नेता थे उनको इस चीज़ के ऊपर संशय था कि भारत को अभी आज़ादी मिलनी चाहिए कि नहीं, उनको चाहिए था कि धीरे धीरे आज़ादी मिले। तो ये जो सॉफ्ट पॉलिटिक्स थी कांग्रेस के इन मॉडरेट लीडर्स की, उसको बहुत लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं और कई लोग उसको सपोर्ट भी करते थे और आज भी करते हैं, वो चीज़ है। उसके बाद अगले साल, साल 1916 में Pandit Nehru ने कमला कौल से शादी करी। कमला कौल से शादी करी जो आगे कमला नेहरू बनती हैं। उनकी एक ही बेटी थी जिसका नाम था इंदिरा, जो एक साल बाद पैदा हुई 1917 में। हालांकि उनको एक बेटा भी पैदा हुआ था 1924 में, लेकिन वो कुछ ही सप्ताह तक जीवित रह पाया, एक वीक के लिए ही, कुछ सप्ताह के एक वीक तक जीवित रह पाया, उसके बाद उसकी डेथ हो गई। तो ये कमला नेहरू और Pandit Nehru की शादी के समय की फ़ोटोज़ हैं और ये फ़ोटोज़ भी आप देख सकते हैं, इसमें इंदिरा थोड़ी बड़ी हो जाती हैं, उसके बाद इंदिरा और बड़ी हो जाती है और आगे चल के प्रधानमंत्री बन जाती हैं। तो ये वो उस दौर था, तो आप देख सकते हैं कि समय सीमा कैसे बदलती है। उसके बाद होम रूल मूवमेंट्स आए 1916-17 के दशक में, जब होम रूल लीग्स वगैरह बनाई गई। पहले एनी बेसेंट ने एक होम रूल लीग बनाई थी, ब्रिटेन में ही बना दी थी उन्होंने। उसके बाद तिलक ने बनाई इंडियन होम रूल लीग 1916 के अप्रैल में। नेहरू ने दोनों होम रूल लीग को ज्वाइन किया, लेकिन वो मेनली एनी बेसेंट के क्लोज थे, तो एनी बेसेंट की लीग को उन्होंने ज्वाइन किया, प्राइमरली उसमें वो काम करते थे। उसके बाद सेल्फ गवर्नेंस की मांग हो रही थी, एनी बेसेंट ने डिमांड करी और काफ़ी उसके लिए प्रोटेस्ट किया कि भारत को डोमिनियन स्टेटस तो अभी ब्रिटिश एम्पायर के द्वारा दे ही दिया जाना चाहिए, जैसे Australia, Canada, South Africa, New Zealand वगैरह और इनको दिया हुआ है। तो उस चीज़ के लिए ब्रिटिशर्स अभी तैयार नहीं थे, वो नहीं देना चाहते थे, तो उन्होंने एनी बेसेंट को गिरफ्तार कर लिया, जेल में डाल दिया। उस समय होम रूल लीग के सेक्रेटरी के तौर पे नेहरू बैठे थे और उस समय कांग्रेस ने इसका विरोध किया, ब्रिटिश गवर्नमेंट का विरोध किया और ब्रिटिश गवर्नमेंट को एनी बेसेंट को छोड़ना पड़ा उसके इंटेंस प्रोटेस्ट के बाद। ये सब चीज़ें हुई। फिर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हुआ 1920 में। 1920 का जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हुआ उसमें गांधी जी ने वो आंदोलन शुरू किया था। सारे देश के जो लीडर्स थे, फ्रीडम फाइटर्स थे, स्वतंत्रता सेनानी थे, चाहे वो बोस हों, चाहे वो nehru हों, पटेल हों, चाहे वो लाल बहादुर शास्त्री हों, चाहे वो दूसरे नेता हों जो स्वतंत्रता सेनानी थे, चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, राजगुरु, ये सब लोग उसमें शामिल हुए। लेकिन बाद में एक अचानक से एक घटना हो जाती है। एक घटना क्या हो जाती है कि एक बड़ा चोरा चोरी कांड हो जाता है, एक थाने में आग लगा दी जाती है प्रोटेस्टर्स के द्वारा, और उसमें कुछ पुलिस वाले और उनके घर वालों की डेथ हो जाती है। जिसके बाद गांधी जी ने बिना सबको इन्फॉर्म किए, बिना सबको साथ में लिए उस नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को से अपना हाथ खींच लिया और कहा कि मैं इसको बंद करता हूँ। अब पूरा देश उसमें इन्वॉल्व था, पूरे देश के स्वतंत्रता सेनानी उसमें इन्वॉल्व थे, तो गांधी जी से बहुत से लोग नाराज़ हो गए कि एक, एक चोरा चोरी कांड की वजह से पूरे देश का जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है उसको आपने वापस ले लिया, ये गलत चीज़ है। लेकिन गांधी जी का अपना एक विचार था, उनकी विचारधारा ये थी कि सत्य और अहिंसा के रास्ते चलना है तो मैं अपने हाथों में खून के धब्बे नहीं ले सकता कि कोई इस तरीके का प्रोटेस्ट करे, कोई किसी के ऊपर हत्या और आगजनी जैसा काम करे। तो वो अपना अपना मोट वो था, सोच है, अपनी अपनी आइडियोलॉजी है। कोई उसको क्रिटिसाइज़ कर रहा था, कोई उनको गांधी जी के पक्ष में था। nehru उस समय गांधी जी के लिए लॉयल रहे और उन्होंने कहा कि देखिए ठीक है, मैं आपके साथ हूँ, आप जो कर रहे हैं वो ठीक है। उस समय कुछ लोग नाराज़ हो गए, कांग्रेस के कुछ लोग नाराज़ हो गए, जिसमें nehru जी के पिता मोतीलाल nehru भी थे। उन्होंने एक सेपरेट पार्टी बना ली जिसका नाम था स्वराज पार्टी। मोतीलाल nehru, सी आर दास, इन्होंने बनाई थी। लेकिन nehru ने अपने पिता की पार्टी को ज्वाइन नहीं किया, गांधी जी का साथ चुना और वो कांग्रेस में बने रहे। अब जो है वो पार्टी वैसे देखा जाए जो स्वराज पार्टी थी उसके कुछ ही मतभेद थे कांग्रेस के साथ। वैसे आप देख सकते हैं कांग्रेस की आप बी टीम आप उसको बोल सकते हैं, इस तरह से ही था वो, कांग्रेस के साथ ही आगे रहे हैं। मोतीलाल nehru आगे भी जुड़े रहे हैं, ऐसा नहीं कि उनके पूरे ही एक तरह से अलग हो गए, वो पूरी तरह से कट गए, ऐसा नहीं रहा। उसके बाद आगे चल के फंडामेंटल राइट्स और इकोनॉमिक पॉलिसीज उन्नीस सौ उनतीस में एक ड्राफ्ट पेश किया गया। कांग्रेस की जो अधिवेशन होते थे, जो कांग्रेस की जो कमेटी बैठती थी, उसमें nehru जी ने एक policy of Congress and future of India पे एक ड्राफ्ट बनाया और उसमें उन्होंने कहा कि भारत का आगे भविष्य कैसा होगा और कांग्रेस का क्या विजन है भारत को आज़ाद करने के बाद आज़ाद देश को चलाने के लिए, उसमें किस तरीके का कॉन्स्टिट्यूशन होगा और किस तरीके का देश होगा, उसके लिए एम्स तय किए गए। जो प्रपोजल था उसमें फ्रीडम ऑफ रिलीजन की बात करी गई, राइट टू फॉर्म एसोसिएशंस की बात की गई, freedom of expression and thoughts की बात की गई, इक्वलिटी बिफोर लॉ की बात की गई, जो हमारे फ्रीडम आज के समय हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं उनमें से बहुत सारी चीज़ों की बात हुई कि इंडिविजुअल्स को किसी भी आधार पर डिस्टिंक्ट नहीं किया जाएगा, चाहे कास्ट, कलर, क्रीड, रिलीजन कुछ भी हो उसका। वो रीजनल लैंग्वेज के प्रोटेक्शन की उसमें और कल्चर की बात की गई, साथ में उसमें अनटचेबिलिटी को अबोलिश करने की बात की गई, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी का इंट्रोडक्शन करने की बात की गई, जो कि दुनिया में बहुत कम देशों में हुआ था उस दौर तक कि कोई भी देश आज़ाद हुआ और देश के सभी नागरिकों को जो एक सर्टेन आयु सीमा को पार कर चुके हैं उनको वोट डालने का अधिकार मिलना, ये भारत में एक बड़ी बात थी।
वो उस समय ही उन्नीस सौ उनतीस के इस ड्राफ्ट में नेहरू जी ने कह दिया था। उसके बाद एक सेकुलर देश को इस्टेब्लिश करने की बात कही कि धर्म के आधार पर किसी भी तरीके से देश किसी भी रिलीजन की तरफ झुकेगा नहीं, सेक्युलर रहेगा, ये एक बड़ी बात थी। उसके बाद फंडामेंटल राइट्स और इकोनॉमिक पॉलिसीज़ का ड्राफ्ट जो है नेहरू ने उन्नीस सौ उनतीस से इकतीस के बीच में जो पेश किया उसको रेटिफाई किया गया उन्नीस सौ इकतीस की कांग्रेस पार्टी के सेशन जो कि कराची में हुआ था और सरदार वल्लभ भाई पटेल उसके चेयरमैन थे, चेयर थे उस पे, तो उन्होंने इसको रेटिफाई किया। तो ये उनका विजन था जो कि अपने आप में एक बहुत ही अच्छा विजन है। साफ देख पा रहे हैं कि ये डेमोक्रेसी की तरफ ले जाने का संदेश था, उनका एम था, लक्ष्य था कि देश जो है वो किसी भी रिलीजन की तरफ झुका नहीं होगा, किसी के साथ भेदभाव नहीं करेगा, किसी भी तरीके का प्रेशर नहीं डालेगी कोई राजनीतिक दल या कोई भी राज सरकार की किसी को फ्रीडम स्ट्रगल और फ्रीडम ऑफ रिलीजन को हार्म किया जाए। अनटचेबिलिटी को अबोलिश करने की बात हुई, तो बुराइयों को हटाने की और अच्छी चीज़ों को और लोगों के अधिकारों को देने की बात इस ड्राफ्ट में की गई जो कि उन्नीस सौ उनतीस में पेश किया गया था। उसके बाद नेहरू जी ने, जो कि वो पहले लीडर थे जिन्होंने ये कहा कि देखिए अब हमें ब्रिटिश एम्पायर के साथ अपने सारे टाइज तोड़ लेने चाहिए। वन ऑफ द फर्स्ट थे, ऐसा नहीं है उनसे पहले बहुत से लोग कह चुके थे, बहुत से लोग चाहे वो सुभाष चंद्र बोस हों चाहे वो लाल बाल पाल हों, उन्होंने सबने ये कहा था कि ब्रिटिशर्स को किसी भी तरीके से यहाँ से भगाना है, तो ये बात है। तो मद्रास सेशन हुआ उन्नीस सौ सत्ताईस में, इसमें भी उन्होंने रेजोल्यूशन किया था, गांधी जी से कहा था कि हमें independence चाहिए। गांधी जी ने क्रिटिसाइज़ किया था जिस तरीके की बातें और जिस तरीके के एग्रेसिव वे में नेहरू बोले थे उस चीज़ में, तो ये भी हुआ था। फिर उन्होंने Indian independence for India league की भी स्थापना हुई थी उस दौर में, कांग्रेस के अंदर ही एक छोटा ग्रुप था वो, तो ये बात चल रही थी। उसके बाद डिक्लेरेशन ऑफ independence हुआ। आप कहेंगे उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ देश आज़ाद, लेकिन उन्नीस सौ उनतीस तीस में एक बार पहले भी आज़ादी घोषित कर चुकी थी कांग्रेस। कब हुआ था वो, उसकी बात करते हैं। उन्नीस सौ अट्ठाईस में गांधी जी ने नेहरू की डिमांड को मान लिया था कि देखिए अब हमें ब्रिटिशर्स को दबाव में डालना चाहिए, दबाव डालना चाहिए उनके ऊपर कि अब हमें आज़ादी दो। तो ब्रिटिश को कहा कि डोमिनियन स्टेटस तो दो, दो साल के अंदर अंदर हमें डोमिनियन स्टेटस देना चाहिए। इस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल किया भारत ने। गांधी जी ने भी कहा कि देखिए आपको दो साल में भारत को डोमिनियन स्टेटस देना है उन्नीस सौ तीस तक, अगर आपने ऐसा नहीं किया दो साल के अंदर तो भारतीय लोग, सब इंडियंस जो हैं वो कंप्लीट आज़ादी के लिए अपनी आज़ादी की लड़ाई को आगे बढ़ाएंगे। दो साल का समय है ब्रिटिशर्स आपके पास, अगर आपने दो साल में हमें डोमिनियन स्टेटस नहीं दिया, पूरी आज़ादी नहीं, डोमिनियन स्टेटस, तो हम पूरे स्वराज के लिए लड़ाई लड़ेंगे आपसे। तो बेसिकली ब्रिटिशर्स इस डिमांड को मानने वाले नहीं थे, डोमिनियन स्टेटस की डिमांड को मना कर दिया, उन्नीस सौ उनतीस में रिजेक्ट कर दिया। और जिस तरीके का उनका रवैया था उसके लिए गांधी जी ने और कांग्रेस ने कहा कि अब तो देखिए सिविल डिसोबीडियंस डिक्लेयर करना ही पड़ेगा, पूरी तरह से पूर्ण स्वराज के लिए लड़ना पड़ेगा। तो गांधी जी ने पहले दो साल का समय दिया था, फिर कह दिया था कि एक साल का ही समय देंगे, लेकिन मानने से मना कर दिया। तो उनने ट्वेंटी नाइन्थ दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को लाहौर सेशन में नेहरू जी कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे उस समय, उन्होंने एक रेजोल्यूशन पास करवाया और कहा कि अब हमें पूरी आज़ादी चाहिए। और इस डिक्लेरेशन में क्या कहा गया नेहरू जी के द्वारा वो देखिए, उन्होंने कहा we believe that it is a inalienable right to the Indian peoples as for any other people to have freedom. हमारा ये एक अधिकार है, उससे कोई छीन नहीं सकता कि हम, हमारे को आज़ादी मिलनी चाहिए और हम चाहते हैं कि हमारी आज़ादी का फ्रूट और जो भी नेसेसिटी होती है लाइफ के लिए वो सब हम मिलें, हमें भी अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए ग्रोथ करने की, हमें भी वो सारे अधिकार मिलने चाहिए और हम क्यों ऑप्रेस्ड हों ब्रिटिशर्स के द्वारा, हमारे अधिकारों को कैसे आप ऑप्रेस कर सकते हो, उनको छीन सकते हैं। और कोई भी सरकार अगर ऐसा करती है, चाहे वो ब्रिटिश गवर्नमेंट हो या कोई भी हो, हमारे अधिकारों से हमें वंचित नहीं रख सकती, हमें हमारे फ्रीडम से वंचित नहीं रख सकती और इसके लिए हम ब्रिटिशर्स से सारे तरीके के कनेक्शंस तोड़ देंगे और पूरी स्वराज की हम मांग करते हैं, कंप्लीट independence हमें चाहिए, उसके लिए हम करेंगे आपसे विरोध। तो उन्नीस सौ उनतीस की न्यू ईयर ईव थी और उस दिन गांधी जी ने, नेहरू जी ने और गांधी जी और कांग्रेस ने, सभी लोगों ने रावी नदी के किनारे लाहौर में ट्राई कलर जो भारतीय तिरंगा है उसको फहरा दिया और कहा कि अब देश होगा आज़ाद और इसके लिए हम लड़ेंगे ब्रिटिशर्स से। और लड़ाई का तरीका ये नहीं कि गन वन लेके, बेसिकली वही गांधी जी का जो तरीका था जिस तरीके से विरोध और प्रोटेस्ट करना, सत्य और अहिंसा, सत्याग्रह, ये सब चीज़ों से हम बेसिकली अपनी डिमांड को आगे बढ़ाएंगे। तो कांग्रेस के जो लीडर्स थे, एक सौ बहत्तर इंडियन मेंबर्स जो थे, जो सेंट्रल प्रोविंशियल लेजिस्लेचर में थे, उन्होंने रिजाइन कर दिया और कहा कि हम पूरी तरह से अब डोमिनियन स्टेटस और कोई प्रोविंशियल गवर्नमेंट नहीं होगी, पूरी सरकार हमारी बनेगी। और कहा कि छब्बीस जनवरी को हम अपना independence डे मनाएंगे, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को। तो छब्बीस जनवरी जो दिन है वो आगे चल के हमारे लिए किस रूप में वो रहा, इम्पोर्टेंट रहा गणतंत्र दिवस के लिए, जब छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत ने अपना संविधान जो है लागू किया था। तो ये छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस से ही इंपॉर्टेंट दिन था, उस दिन independence डे की बात हुई थी। उसके बाद कांग्रेस ने मास सिविल डिसोबीडियंस जो है, सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है उसकी शुरुआत कर दी थी और इसको इन्होंने शुरुआत कर दी थी उन्नीस सौ तीस में, जिसको गांधी जी लीड कर रहे थे और कांग्रेस के बाकी लीडर्स सभी उसमें थे और देश के सभी लोग थे उसमें, बेसिकली कांग्रेस ही नहीं, कांग्रेस लीडरशिप में थी लेकिन बाकी सब लोग उनको कर रहे थे। उस दौर में जब लाहौर सेशन हुआ और ये तमाम चीज़ें हुई, नेहरू जी के जो सेशंस आए, जिस तरीके की बातचीत उन्होंने की, जिस तरीके के वक्ता वो थे, उसकी वजह से वो एक इम्पोर्टेंट लीडर बन गए कांग्रेस में। और कांग्रेस की एक ऐसी जो इमेज थी जिसमें गांधी जी को एक सबसे बड़ा नेता माना जाता था, उसमें ये माना जा रहा था कि गांधी जी के बाद अगले जो सक्सेसर हैं गांधी जी के वो नेहरू ही बनेंगे। हालांकि गांधी जी ने ये बात आगे चल के उन्नीस सौ चालीस के बाद तय करी थी कि मेरा सक्सेसर जो है वो कौन होगा, मतलब नेहरू जी होंगे, लेकिन पहले ही ये चीज़ कहीं ना कहीं तय हो चुकी थी कि गांधी जी के वो समर्थक भी हैं, गांधी जी के क्लोज भी हैं, तो गांधी जी उसे ही, नेहरू जी को ही अपना सक्सेसर अपॉइंट करेंगे कहीं ना कहीं। मतलब जो पद और जो महत्व गांधी जी का वो था, सक्सेसर कोई यहाँ पे कोई गद्दी तो है नहीं, लेकिन फिर भी एक नाम चिन्ह।
साल्ट मार्च, दांडी मार्च 1930 में जो हुआ, जिसमें बेसिकली अंग्रेज़ों का जो रूल था, जो लॉ था सॉल्ट के ऊपर कि नमक बनाने का जो कानून था ब्रिटिशर्स के पास था और कानून उसमें काफ़ी सारे टैक्सेस वगैरह लगते थे। तो गांधी जी ने प्लान किया कि ब्रिटिश सॉल्ट टैक्स के ऊपर एक कहीं ना कहीं चोट करने के लिए हम सब मिलके जाके दांडी की यात्रा करेंगे और वहाँ पे नमक बनाएंगे। नमक बना के हम ब्रिटिशर्स के कानून का विरोध करेंगे। और उसके लिए काफ़ी भीड़ इकट्ठी हो गई। उसमें गांधी जी भी थे, नेहरू जी भी थे, पटेल साहब भी थे, सब थे। और पटेल साहब ने बहुत से लोगों को इकट्ठा किया दांडी मार्च के लिए और सब गए। और उसमें नेहरू जी को अरेस्ट कर लिया गया 14 अप्रैल को। मतलब मैं सारी दांडी मार्च के बारे में बताऊंगा नहीं, जो जो गांधी जी, नेहरू जी से जुड़ा हुआ वाक्य है उसकी हम बात करेंगे यहाँ पे। तो उनको Allahabad से जो रायपुर की ट्रेन जा रही थी उस ट्रेन से ही उनको गिरफ्तार कर लिया गया। उसके बाद उनको इस चीज़ का चार्ज लगाया गया उन पे कि सॉल्ट लॉ का उन्होंने उल्लंघन किया है, ब्रीच किया गया है और उनको छः महीने के लिए जेल में डाल दिया गया, सेंट्रल जेल में। ये हुआ। उसके बाद नेहरूवियन जो आइडियोलॉजी है, नेहरू की जो विचारधारा है, उसमें over the period of time development कैसे हुआ। 1936 में उन्होंने यूरोप का एक टूर किया था। उस टूर में उन्होंने काफ़ी कुछ चीज़ें देखी, सीखी, इकोनॉमी को समझा, यूरोप की इकोनॉमीज और पॉलिटिकल आउटलुक को समझा और वहाँ के जो फिलोसोफर्स थे उनके बारे में पढ़ा, बहुत कुछ चीज़ें उन्होंने देखी तो उनसे वो काफ़ी प्रभावित हुए। इस दौरान वो मार्क्सिज्म के आइडिया से काफ़ी प्रभावित हुए। कार्ल मार्क्स, जो कि आप जानते हैं सोशलिज्म और कम्युनिज्म के फादर फिगर है, फाउंडर एक तरह से उनके विचारों में सोशलिज्म कम्युनिज्म के जो आइडियाज़ हैं उनमें उन्होंने काफ़ी कुछ इंक्लूड किया। तो सोशलिस्ट वे और मार्क्सिज्म के व्यूज़ में वो काफ़ी बिलीव करने लग गए। और आगे भी आप देखते हैं तो नेहरूवियन विचार जो है, नेहरू जी की जो आइडियोलॉजी थी वो सोशलिज्म की काफ़ी क्लोज थी। तो इस दौरान वो जब जेल में भी थे आगे चल के, तभी भी उन्होंने मार्क्सिज्म को काफ़ी डिटेल में पढ़ा। लेकिन एक चीज़ थी कि कार्ल मार्क्स के जो आइडियाज़ थे वो जर्मनी या यूरोप के ऊपर काफ़ी एप्लीकेबल थे, जिस तरीके की बातें थी। हालांकि काफ़ी यूटोपियन विचारधारा थी कार्ल मार्क्स की, मैंने आपको पढ़ाया भी है कार्ल मार्क्स की बायोग्राफी और उनकी फिलोसॉफी में। लेकिन अब उनके सामने ये चुनौती थी, नेहरू के सामने, कि कार्ल मार्क्स की विचारधारा को भारत में कैसे अडॉप्ट किया जाए। अडॉप्ट अडॉप्ट किया जा सकता था, पूरी तरह से यूं का यूं लागू नहीं किया जा सकता था। तो वो ये सब चीज़ें सीख रहे थे, समझ रहे थे कि मार्क्सिस्ट आइडियाज़ और उनकी फिलोसॉफी को भारत में किस तरह से हम अडेप्ट कर सकते हैं, किस तरह से हम सोशलिज्म को भारत में लागू कर सकते हैं। ये रहा। उसके बाद नेशनलिस्टिक मूवमेंट जो उन्नीस सौ उनचालीस से सैंतालीस के बीच में हुआ, दूसरा विश्व युद्ध भी उस दौरान हो गया था बीच में, तो उसमें क्या कुछ हुआ और किस तरह से भारत आज़ाद भी हुआ उस दौर में उन्नीस सौ सैंतालीस में, उसकी बात करते हैं। जब दूसरा विश्व युद्ध शुरू हुआ साल उन्नीस सौ उनचालीस में, जब पोलैंड ने पोलैंड के ऊपर अटैक कर दिया था हिटलर ने, वहाँ से दूसरा विश्व युद्ध एक तरह से शुरू हो गया था।
तो उस समय भारत का जो वाइसरॉय था वो था लिंगित गो। लिंगित गो जो है उसने यूनिलेटरली अपनी ही मर्जी से डिक्लेयर कर दिया कि भारत जो है वो ब्रिटेन की साइड से लड़ाई लड़ेगा, भारत के सभी सैनिक जो हैं वो ब्रिटेन की तरफ से लड़ाई लड़ेंगे दूसरे विश्व युद्ध में, और भारत जो है वो ब्रिटेन का अलाई है एक तरीके से। भारत के जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव थे 1935 के इलेक्शन के बाद जो आए थे प्रोविंशियल इलेक्शन में जीत के कांग्रेस और मुस्लिम लीग के लीडर्स, उनसे पूछे बिना ही ये डिक्लेयर कर दिया। इस चीज़ से कांग्रेस बड़ी नाराज़ थी। और उस समय नेहरू जो हैं वो चाइना के विजिट पे थे और वो वापस आए तुरंत। उन्होंने शुरुआत में देखो कहा क्या, वो देखिए कांग्रेस इस चीज़ के विरोध में थी कि ब्रिटेन ये कह रहा है कि अचानक से वाइसरॉय ने डिक्लेयर कर दिया, इस चीज़ से वो नाराज़ थे। लेकिन मन में क्या चीज़ें थी, उन्होंने कहा कि देखिए ये जो कॉन्फ्लिक्ट है वो डेमोक्रेसी और फासिज्म के बीच में है। फासिज्म बेसिकली यहाँ पे हिटलर का नाजिज्म और मुसोलिनी का फासिज्म जो था वो बेसिकली उनके जो विचार थे काफ़ी एक्सट्रीम थे, अनएक्सेप्टेबल थे वो बहुत सारे। लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि डेमोक्रेसी और फासिज्म के बीच की लड़ाइयाँ हैं। कुछ स्टेट्स थे डेमोक्रेटिक, लेकिन कई जगह तो डेमोक्रेसी का भारत के ऊपर रूल कर रहा था ब्रिटेन, ब्रिटेन का इंपीरियलिज्म चल रहा था, फ्रांस का इंपीरियलिज्म चल रहा था। तो वो पूरी तरह से बात तो हम पूरी तरह से तो ये बात सटीक नहीं थी, लेकिन फासिज्म की लड़ाई तो थी। फासिज्म अपना प्रचंड ध्वज फहरा रहा था एक तरह से यूरोप में। और उन्होंने कहा कि हमारी जो सिंपैथी है वो बेसिकली डेमोक्रेसीज की साइड है, डेमोक्रेसीज की साइड है, हम हिटलर और मुसोलिनी जैसे लोगों को सपोर्ट नहीं कर सकते। और मैं ये कहता हूँ कि मुझे ऐसा लगता है, नेहरू जी ने कहा कि इंडिया को अपना पूरा पार्ट और पूरे रिसोर्सेज का इस्तेमाल करना चाहिए एक नए ऑर्डर को बचा, एक नए ऑर्डर में जाने की तरफ। नए ऑर्डर में जाने की तरफ मतलब बेसिकली ये भी सुनिश्चित रहे कि फासिज्म की हार हो, और ये भी कहीं ना कहीं तय हो कि भारत की भी कहीं ना कहीं आगे उसमें भारत को भी इसका फ़ायदा मिले, एक नया ऑर्डर बने। भारत को फ़ायदा कैसे मिलेगा? ब्रिटिशर्स की मदद कर दो और ब्रिटिशर्स उसके बदले हमें आज़ादी दे दें। तो उन्होंने ये कहा कि देखिए हम ब्रिटिशर्स की मदद कर देंगे, लेकिन उसके लिए हमारी शर्तें ये हैं कि सबसे पहले तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसमें अभी हमें जो है भारतीयों को उसमें इंक्लूड करो, पावर शेयर करो, और उसके बाद भारतीय सैनिक आपके साथ लड़ेंगे, ब्रिटिश कमांडर इन चीफ भी रह जाएगा, लेकिन आप ये गारंटी दो कि भारत आज़ाद हो जाएगा इस वॉर के बाद, ब्रिटेन जो है भारत को आज़ादी दे देगा, कंप्लीट independence दे देगा इस लड़ाई के बाद, इस युद्ध के बाद, जो भी इसके परिणाम हो। अब बेसिकली वाइसरॉय इस बात को माना नहीं, उसने इस डिमांड को मना कर दिया कि नहीं हम तो पूरी आज़ादी नहीं देंगे, क्योंकि अभी तो डोमिनियन स्टेटस भी पूरी तरह से नहीं मिला, तो कहाँ से पूरी आज़ादी की बात ये मानने वाले नहीं थे। अब ब्रिटेन को भी उस समय थोड़ी पता था कि छः साल तक दूसरा विश्व युद्ध चलेगा और हमारी इकोनॉमी के धज्जियाँ उड़ जाएंगी, हमारा ऐसी स्थिति हो जाएगी कि हम कॉलोनीज़ को मैनेज ही नहीं कर पाएंगे। ये बात उनको पहले से पता होती थी, वो शायद हाँ भी कर लेते। तो बेसिकली वाइसरॉय ने मना कर दिया। वाइसरॉय ने मना कर दिया तो यहाँ पे डेडलॉक हो गया कि अब क्या करें। तो यहाँ पे नेहरू जी कहते हैं कि ये सेम ओल्ड गेम और इन्होंने फिर से खेला है, जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय भी कहा था कि नहीं मानेंगे हम तो नहीं देंगे, फिर भी हमने अपनी आर्मी इनको दे दी थी ना, तो वो चीज़ जो है नहीं चलनी चाहिए। गांधी जी से उन्होंने कहा कि देखिए अब इनको बहुत हो गया, अब हमें सीधा सा है आंदोलन करना होगा और बेसिकली हमें लड़ना होगा, इनके खिलाफ हमें पूरी तरह से इनसे संबंध तोड़ने पड़ेंगे और कंप्लीट independence के लिए क्विट इंडिया मूवमेंट वगैरह की शुरुआत हुई। आगे चल के प्रोटेस्ट किए कांग्रेस ने और सभी ने अपने अपने रेजिग्नेशन दे दिए, जो कांग्रेस की मिनिस्ट्रीज थे, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स वगैरह जो थी, उन्होंने सबने दे दिए। नेहरू जी ने जिन्ना को भी कहा, मोहम्मद अली जिन्ना जो कि मुस्लिम लीग के लीडर थे और उनके पास भी काफ़ी सीटें थी, बहुत ज़्यादा तो नहीं लेकिन थी कुछ सीटें, कहा कि आप भी प्रोटेस्ट में आइए और अभी भी आप भी सब सीटों को त्याग दीजिए, लेकिन जिन्ना ने मना कर दिया और जिन्ना बाहर रहा और बाकी कांग्रेस लीडर्स को जेल में डाल दिया गया। अब इस दौर में नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने सोचा कि एक अपॉर्चुनिटी है हमारे पास कि ब्रिटेन देखिए ऐसे मान नहीं रहा है कि आज़ादी दे देंगे, क्यों ना हम ब्रिटेन को ही खोखला कर दें, ब्रिटेन को ही हरा दें इस दूसरे विश्व युद्ध में, और हम हिटलर का साथ दें, मुसोलिनी का साथ दें, जापान का साथ दें और ब्रिटेन को हरा दें, तो ब्रिटेन भारत से तो हार जाएगा, परास्त हो जाएगा, निकल जाएगा। हमें क्या मतलब हिटलर क्या कर रहा है, हमारे को तो उससे कोई खतरा है नहीं, मुसोलिनी से हमें खतरा नहीं है, हमें यूरोप की राजनीति का क्या करना है, हमें तो बेसिकली हमारा उल्लू सीधा करना है, हमारा कांटा निकालना है जो कि हमारे अटका हुआ है ब्रिटेन, तो ब्रिटेन को निकालना है। तो नेताजी अपनी जगह ठीक थे और नेताजी का सीधा था कि ये इनके सामने हाथ जोड़ने की जरूरत नहीं है, इनको हम लड़ाई करके हरा देंगे, जैसे जॉर्ज वॉशिंगटन ने इनको हरा दिया ब्रिटिशर्स को अमेरिका में, हम भी हरा देंगे। तो ये चीज़ें नेताजी के मन में चल रही थी। नेताजी हिटलर से मिले और हिटलर से मिले ये बात नेहरू को पसंद नहीं आई, कांग्रेस के कई लीडर्स को पसंद नहीं आई, गांधी जी को भी पसंद नहीं आई कि हिटलर की विचारधारा से हम सहमत नहीं हैं तो उनके साथ हम किसी तरीके का गठजोड़ नहीं करेंगे, ये बातें चल रही थी। तो यहाँ पे बेसिकली नेहरू और बोस के रास्ते एकदम अलग हो गए। हालांकि पहले भी, पहले ही हो चुके थे वो, कुछ समय पहले ही वैचारिक मतभेद। हम किसी दिन नेहरू वर्सेस बोस की बात करेंगे तो उनके बीच के रिश्ते कैसे रहे, पहले अच्छे फिर बिगड़े हुए, बिगड़े भी कैसे, उनकी बात हम करेंगे। फिर इवन ऐसा तक हुआ कि जब जापान चले गए थे सुभाष चंद्र बोस, उन्होंने जापान की आर्मी को सपोर्ट, जापान की आर्मी के साथ मिलकर इंडिया आईएनए की शुरुआत करी, इंडियन नेशनल आर्मी की शुरुआत करी, और उसके बाद वो बर्मा तक लड़ाई लड़ते लड़ते भारत तक आ गई थी उनकी आर्मी। तो इवन ये कहा जाता है कि नेहरू ने कहा था कि अगर सुभाष चंद्र बोस भी आएंगे उनके साथ आर्मी के साथ तो हम खुद लड़ेंगे उनके साथ, उनके विरोध में लड़ेंगे, हम जापानीज इंपीरियलिज्म और जो इटली और हिटलर का जो फासिज्म है उसका सपोर्ट नहीं करेंगे, कभी भी उनके साथ किसी तरीके का समर्थन नहीं लेंगे और उनके साथ गठजोड़ नहीं करेंगे। नेहरू इवन यहाँ पे स्पेनिश सिविल वॉर में रिपब्लिकन्स का सपोर्ट कर रहे थे और उनके स्पेन उन्होंने ट्रेवल भी किया के, वी के कृष्णा मेनन के साथ और इन्होंने रिपब्लिकन्स का सपोर्ट किया। इवन उस दौर में बेने, बेनिटो मुसोलिनी जो कि इटली का डिक्टेटर था, उसने नेहरू जी से मिलने की बात कही, कहा कि हमसे मिलिए, बात करिए, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। तो बेसिकली यहाँ पे एक चीज़ आपको स्पष्ट नज़र आती है कि एक सुभाष चंद्र बोस जो है वो ऐसे व्यक्ति थे, उनको था कि शाम दाम दंड भेद भारत को आज़ाद कराना है, किसी भी पॉलिसी से कराना है। नेहरू और गांधी का कुछ इस तरीके का विचार था कि हम अपने विचारों के साथ किसी तरीके का वो नहीं करेंगे, बदलाव नहीं करेंगे, हम अपने विचारों के साथ रहेंगे, सत्य अहिंसा के रास्ते चलेंगे और जो हमारे विचारों के साथ वाकिफ नहीं है उनके साथ हम गठजोड़ नहीं करेंगे। इस तरीके की चल रही थी बातें। तो आप किसी के समर्थक हो किसी के भी नहीं हो, दोनों की विचारधारा को आप जरूर समझ पा रहे होंगे यहाँ पे। तो ये चीज़ थी। तो दोनों की लड़ाई लड़ने का तरीका अलग था। सुभाष चंद्र बोस दूसरे तरीके से लड़ाई लड़के देश को आज़ाद कराना चाहते थे, ये अलग तरीके से सत्याग्रह करके लड़ाई लड़ना चाहते थे। फिर 1940 के मार्च महीने में, अगस्त मार्च में मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान रेजोल्यूशन पास करवाने की बात करी। जो उस समय जो बात चल रही थी कि भाई लाहौर में एक अधिवेशन हुआ था कांग्रेस और इनका, तो उसमें संयुक्त अधिवेशन में कहा कि पाकिस्तान नाम का एक देश बनेगा जो कि मुस्लिम बहुलक होगा, जहाँ पे ज़्यादातर आबादी जो है मुस्लिम्स की होगी। उनको ऐसा लगता था कि भारत में जो मुस्लिम्स हैं उनका रिप्रेजेंटेशन प्रॉपर नहीं होगा, कांग्रेस हिंदुओं की पार्टी है, उस तरीके की बातें मोहम्मद अली जिन्ना के मन में थी। और मैंने आपको बताया भी था जब पार्टीशन का वाला वीडियो मैंने पढ़ाया था कि भारत की पार्टीशन के लिए कौन-कौन लोग रिस्पॉन्सिबल हैं, तो उसमें बहुत से लोग रिस्पॉन्सिबल हैं, सिर्फ अकेला जिन्ना या नेहरू, गांधी या कोई दो चार लोगों का नहीं, मतलब सब लोग, जितनी मुस्लिम लीग इन्वॉल्व जिम्मेदार थी उतनी कांग्रेस भी जिम्मेदार थी, और बहुत से बहुत से पहलू थे उसके। तो वो जो है पाकिस्तान रेजोल्यूशन हुआ। jawaharlal nehru ने कहा कि देखिए यहाँ पे हमने बातचीत इस चीज़ के लिए थी कि भारत को आज़ाद कैसे कराया जाए, और आप तो आप देश के बंटवारे की बात कर रहे हो, तो ये तो चीज़ें जो है बिगड़ती हुई नज़र आ रही हैं। उसके बाद 1940 में अगस्त ऑफर भी आया, और उस समय अक्टूबर की बात है 1940 की, वाइसरॉय ने कहा कि देखिए ऐसा है कि हम आपको डोमिनियन स्टेटस दे देंगे इस युद्ध के बाद, तो वो ले लो आप, पूरी आज़ादी तो नहीं देंगे, ये बातें थी। लेकिन इसमें कोई सही बात नहीं थी कि स्पेसिफिक टाइमलाइन कब होगी, कैसे होगा, कैसे आप लागू करोगे, कुछ अता पता नहीं था। तो इससे कांग्रेस नाखुश थी थोड़ी, ये चीज़ थी। इवन जिन्ना को ज़रूर कन्विंस कर लिया था ब्रिटिशर्स ने, और उन्होंने उनको कहा था कि आपको सेपरेट होमलैंड दे देंगे हम, आप कांग्रेस के साथ मत जो मिलो और कांग्रेस के साथ गठजोड़ करके किसी तरीके की चीज़ें मत करो। तो बेसिकली जिन्ना को तो उसकी बात के बारे में हाँ कर लिया गया था, लेकिन बाकी जो भारत को पूर्ण आज़ादी वाली बात है उस पर अभी भी कांटा अटका पड़ा था। फिर आगे चल के गांधी जी और नेहरू और कांग्रेस के सभी लीडर्स ने, पटेल वगैरह सबने ये सोचा कि सिविल डिसोबीडियंस कैंपेन हमें करना चाहिए और अब कम्प्लीटली आज़ादी के लिए एक और बड़ा आंदोलन करने की ज़रूरत है। इस समय नेहरू जी को, गांधी जी को, इनको जेल में डाला गया। नेहरू जी को चार महीने, चार सालों की जेल के लिए डाला गया, लेकिन बाद में एक बार जेल से रिलीज कर दिया गया था। इसी दौरान 15 जनवरी 1941 को गांधी जी और नेहरू जी के बीच में कुछ दरारें पैदा करने के लिए कुछ लोगों ने कुछ बातें कही होंगी। उसके जवाब में यहाँ पे गांधी जी ने एक बात कही कि देखिए ऐसा है कि कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि मेरे और जवाहर के बीच में कुछ गड़बड़ है, लेकिन मैं आपको सभी को क्लियरली बता दूं कि देखिए हमारे बीच में over the period of time, क्योंकि हम को वर्कर्स हैं, तो हो सकता है कि कोई डिफरेंसेस आए हों और कुछ डिफरेंसेस उसके रहे और कुछ मेरे रहे हों, लेकिन मैं आज भी ये तय करता हूँ कि मेरे सक्सेसर के तौर पे राजा जी हैं, ना कि नहीं, राजा जी नहीं है, जवाहरलाल है। राजा जी मतलब सी राजगोपालाचारी, तो वो नहीं है। तो सक्सेसर के तौर पे jawaharlal nehru को अपना सक्सेसर बोल दिया था गांधी जी ने इस समय पे, ये चीज़ हुई। फिर क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ, भारत छोड़ो आंदोलन हुआ, जिसमें ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी ने 7 अगस्त 1942 को क्विट इंडिया मूवमेंट का रेजोल्यूशन जो है उसको पास करवा दिया। नेहरू जी उस समय कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे तो वो थे ही ऑब्वियसली, उसमें उनका रेजोल्यूशन में महत्वपूर्ण भूमिका रही होती है। तो 8 अगस्त 1942 को उनको जेल में डाला गया, अहमदाबाद फोर्ट में उनको जेल में बंद कर दिया गया और सबसे लंबे समय के लिए यहाँ पे जेल में उनको डाला गया। 1945 में इनको जेल से निकाला गया। उसके बाद उसके बाद तो चीज़ें जो जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म होता होता आया तो ब्रिटिशर्स को भी ये बात समझ में आ गई थी कि देश को आज़ादी देनी पड़ेगी भारत को, और वहाँ पे सरकार भी बदल चुकी थी, एटली प्रधानमंत्री बन चुके थे, ये सब चीज़ें हो रही थी। क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ और यहाँ पे कांग्रेस का एक चुनाव हुआ, प्रेसिडेंट का चुनाव हुआ, पीसीसी का चुनाव हुआ, और ये जो चुनाव है ये काफ़ी कंट्रोवर्शियल था। इसके ऊपर मैंने वीडियो भी बनाया है कि क्यों भारत के प्रधानमंत्री के तौर पे पहले प्रधानमंत्री नेहरू बने, ना कि पटेल। पटेल को समर्थन था पूरा, पटेल को प्रेसिडेंट बनने के लिए सभी लोग सपोर्ट कर रहे थे। पीसीसी की जो मीटिंग्स हुई थी उसमें पटेल को वोट मिले थे, नेहरू जी को वोट भी नहीं मिले थे बेसिकली पीसीसी की जो कमिटीज़ थी उसमें। लेकिन गांधी जी का सपोर्ट था बेसिकली किनके पास, नेहरू जी के समर्थन में थे गांधी जी, और उन्होंने पटेल साहब को कहा कि वो विड्रॉ कर लें प्रेसिडेंट के पद से, चुनाव ना लड़ें, और पटेल साहब ने ये बात मान ली और वो कांग्रेस के प्रेसिडेंट नहीं बने। कांग्रेस के प्रेसिडेंट नहीं बने तो वो देश के प्रधानमंत्री भी नहीं बने। ऐसा क्यों? क्योंकि जब कैबिनेट में सितंबर 1946 में देश की अंतरिम गवर्नमेंट के तौर पे बुलाया गया तो कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी थी और उसके ही प्रेसिडेंट को बुलाया गया था। तो कांग्रेस के प्रेसिडेंट उस समय कौन थे? नेहरू जी थे। उस चुनाव में जिताने में जिसमें गांधी जी का सहयोग रहा उनके लिए, तो वो प्रेसिडेंट बने और प्रेसिडेंट बने तो आगे चल के वो डिफैक्टो Prime Minister भी बन गए। और उसके बाद 1947 का वो ट्राइस्ट विद डेस्टिनी वाला उनका भाषण लाल किले पे जो दिया, जो कि बहुत मशहूर है, भारत के इतिहास के सबसे फेमस स्पीच में से एक है कि इनमें इन्होंने कहा था, ये पूरा आप स्पीच पढ़ सकते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में मैंने दिया है, और ये आपको ऑब्वियसली पीडीएफ तो जो है ये मिल ही जाएगी कहाँ पे, Success Plus Academy की एप्लीकेशन पे। तो इन्होंने क्या कहा, long year ago we made a tryst with destiny, आज हम अपनी तकदीर से मिल रहे हैं और तकदीर से मिलके जो हमने वादा किया था वो पूरी तरह से तो नहीं, लेकिन हमने निभाया है, कुछ ना कुछ उसका हिस्सा निभाया है। और at the stroke of the midnight hour when the world sleeps, India will awake to the life and freedom. ये एक बहुत ही मशहूर लाइन है, जब मध्य रात्रि की वेला में पूरा विश्व सो रहा होगा उस समय भारत आज़ादी की सांस में एक खुशी की लहर से जागेगा। ये बात इन्होंने कही होगी। तो भारत जीवन और स्वतंत्रता की नई सुबह में उठेगा। ये वो क्षण आता है जब इतिहास में कभी आता है कि नए, जब हम पुराने से नए युग की तरफ बढ़ते हैं, एक युग समाप्त होता है और एक जब लंबे समय से दबी हुई एक राष्ट्र की आत्मा को अभिव्यक्ति मिलती है, तो एक संयोग ही है कि इस पवित्र अवसर पर हम समर्पण के साथ खुद को भारत और उसकी जनता की सेवा, उससे बढ़कर सारी मानवता की सेवा करने की प्रतिज्ञा ली। इन्होंने इंग्लिश में दिया था, लेकिन इसका हिंदी अनुवाद है बेसिकली। और आज हम जिस उपलब्धि का जश्न मना रहे हैं वो महज एक कदम है नए अवसरों के खुलने का। इससे भी बड़ी विजय और उपलब्धियां हमारा इंतजार कर रही हैं। क्या हम इतने साहसी और बुद्धिमान हैं कि इस अवसर को समझ सकें और भविष्य की चुनौतियों को स्वीकार कर सकें? ये बात उन्होंने कही। ये सभी लोगों के लिए थी कि हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी तो है, सब कुछ हमें मिला है और हमें आज़ादी मिल गई, लेकिन अब हमें इस चीज़ को संभालना भी है, हमारी ऊपर जिम्मेदारी भी है। स्वतंत्रता और सत्ता जिम्मेदारी लाती है। जिम्मेदारी इस सभा पर भी है। जो सभा कौन सी, वो सभा जो संभाल रही थी, जो वो मतलब पहली जो लीडरशिप ग्रुप था, वो जो भारत की जनता का प्रतिनिधित्व करने वाली संप्रभु संस्था है। आज़ादी के जन्म से पहले हमने प्रसव की सारी पीड़ा सहन की है। कुछ दर्द अब भी है, फिर भी अतीत बीत चुका है और अब भविष्य की ओर हमारे भविष्य ही हमारी ओर इशारा कर रहा है। ये बात कही। उसके बाद कहा कि वो भविष्य आराम करने का नहीं है, बल्कि निरंतर प्रयास करने का है, ताकि हम उन प्रतिज्ञाओं को पूरा कर सकें जो हम अक्सर लेते आए हैं, जो आज हम लेंगे। भारत की सेवा का मतलब उन लाखों पीड़ितों की सेवा है। इसका अर्थ गरीबी, अज्ञानता, बीमारी, अवसर की असमानता का अंत करना है। हमारी पीढ़ी के सबसे महान व्यक्ति की महत्वाकांक्षा हर आंख से हर आंसू को पोंछने की रही है, और जब तक आंसू और पीड़ा है तब तक हमारा काम खत्म नहीं होगा। और इसलिए हमें अपने सपनों को सच करने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी। वो सपने भारत के हैं, पूरी दुनिया के लिए भी हैं। वो भारत के भी हैं और पूरी दुनिया के भी हैं, क्योंकि आज सभी राष्ट्र एक दूसरे से इतने करीब हैं और उनमें कोई भी ये कल्पना नहीं कर सकता कि वो एक दूसरे से अलग रह सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि दुनिया एक दूसरे से बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई है और उस समय ही उनको ये पता था कि जुड़ी हुई है और over the period of time और ज़्यादा जुड़ गई। ये बात उन्होंने इस स्पीच में कही। उसके बाद लास्ट में उन्होंने कहा कि भारत के लोगों से जिन्हें हम प्रतिनिधि, जिनके हम प्रतिनिधि हैं, हम इस महान साहसिक काम में विश्वास के साथ शामिल होने की अपील करते हैं। और ये आलोचना करने का समय नहीं है, दुर्भावना रखने और दूसरों को दोष देने का समय नहीं है। हमें स्वतंत्र भारत की भव्य इमारत का निर्माण करना है जहां उनके सभी नागरिक रह सकें। ये उन्होंने स्पीच दिया था यहाँ पे अपने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स को, पार्लियामेंटेरियंस को एक तरह से रिप्रेजेंट करते हुए। रेडियो पे भी आया और सब लोगों ने इसको सुना। और ये बहुत मशहूर स्पीच है क्योंकि भारत की आज़ादी के दिन दिया गया था। उन्नीस सौ सैंतालीस के 14 और 15 जुलाई की रात को दिया गया था, अगस्त की रात को, सॉरी जुलाई नहीं अगस्त को। उसके बाद पहले प्रधानमंत्री बने और 17 साल तक देश के प्रधानमंत्री रहे। पहले एक टेम्परेरी Prime Minister, अंतरिम गवर्नमेंट के Prime Minister, उसके बाद रिपब्लिक ऑफ इंडिया के Prime Minister 1950 से 1964 के बीच में। और कांग्रेस ने इस दौरान जो इलेक्शन था 1946 का, उसमें ज़्यादातर सीटें जीती थी, तो प्रेसिडेंट को बुलाना था, कुछ पार्टी के प्रेसिडेंट को अंतरिम गवर्नमेंट बनाने के लिए वाइसरॉय ने बुलाया 1946 में, तो वो प्रोविंशियल और अंतरिम गवर्नमेंट बनी। फिर 15 अगस्त को देश आज़ाद हुआ और पहले प्रधानमंत्री के तौर पे उन्होंने शपथ ली और उसके बाद भारत का संविधान लिखा जा ही रहा था, लिखा जा रहा था। और 1950 में रिपब्लिक ऑफ इंडिया बना। उसके बाद उन्नीस सौ इक्यावन बावन में चुनाव हुए। उन्नीस सौ इक्यावन बावन के चुनाव में बेसिकली जीती कांग्रेस, और जीतने के बाद भारत में जो है कांग्रेस की सरकार बनी और लगातार बनती रही सरकार ऑब्वियसली, क्योंकि काफ़ी लंबे समय तक उस समय कोई ऐसी पार्टी थी नहीं जो कि कांग्रेस का मुकाबला कर सके। बाद में ऐसा हुआ। उसके बाद हिंदू मैरिज लॉ भी बना उस दौरान, जब कांग्रेस कमेटी और उस समय जो कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली थी उसमें हिंदू कोड बिल को लाया गया। हिंदू कोड बिल बेसिकली क्या था, एक ऐसा कोड जो कि बेसिकली जो पर्सनल हिंदू कोड को हटा के एक यूनिवर्सल बिल लेके आया जाए, सिविल कोड लेके आया जाए। हालांकि भारत में यूनिफॉर्म सिविल कोड अभी तक नहीं आया है कि सभी रिलीजन के लोग एक ही पर्टिकुलर वर्क फ्रेम पे काम करें और एक ही तरह से उनकी शादियों के रूल्स एक जैसे हों, उनकी तलाक डिवोर्स के एक तरह से हों, पॉलीगैमी या मोनोगैमी होगी इसके ऊपर होगा। उसके अलावा इंटरकास्ट मैरिज, डिवोर्स प्रोसीजर और मतलब जितने भी फैमिली लॉज हैं, हिंदू अडॉप्शन लॉ, मेंटेन, उसके अलावा मेंटेनेंस लॉ, सक्सेशन बिल जिसमें कि सक्सेसर के रूप में प्रॉपर्टी का बंटवारा कैसे होगा, ये तमाम जो लॉ हैं ये अलग-अलग रिलीजन्स के लिए अलग है। लेकिन हिंदू कोड बिल आया और उसमें क्या हुआ कि कम से कम हिंदुओं के लिए ऐसे कानून लेके आए गए सरकार के द्वारा, उस समय की कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली के द्वारा, कि वहाँ पे कम से कम स्त्रियों को हक मिले। स्त्रियों के हक की बात बहुत बड़ी बात थी इसमें, क्योंकि पॉलीगैमी नहीं होनी चाहिए, कि बहुत सारे विवाह नहीं होने चाहिए, क्योंकि अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग तरीके के नियम थे। ऐसा नहीं है कि पूरे देश के सभी हिंदू पॉलीगैमी में बिलीव करते थे और एक से ज़्यादा औरतों से विवाह शादी करते थे, ऐसा नहीं था। लेकिन कुछ जगहों पे था, तो, तो उससे भी हटाने के लिए, अबोलिश करने के लिए पॉलीगैमी को अबोलिश किया गया। उसके अलावा इंटरकास्ट मैरिज पे जो रेस्ट्रिक्शंस थे उनको हटाया गया कि हाँ वो हो। डिवोर्स प्रोसीजर प्रॉपरली अपनाया गया कि किस तरह से डिवोर्स होगा, वरना हिंदुइज्म में डिवोर्स का प्रोसीजर नहीं था। उसके अलावा मतलब कुछ जगह था लेकिन वो अलग तरीके से था, एक यूनिफॉर्म तरीके से नहीं था। अडॉप्शन पॉलिसी की किस तरह से बच्चे को गोद लिया जा सकता है, लड़कियों को अपने पिता की संपत्ति में हक दिलाने की बात, जो कि हिंदू सक्सेशन बिल ये बात करता है, प्रॉपर्टी और इनहेरिटेंस की बात करता है, वो यहाँ पे लाया गया। अब यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात चल रही है। यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या है मैंने सेपरेट वीडियो में बताया है, वो आप जाके देखिएगा, आपको चीज़ें क्लियर होंगी, वो होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए और क्या उसमें दिक्कतें आएंगी, सब बातें मैंने उसमें बताई हैं।
उसके बाद छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास को भारत का संविधान जो है वो रेटिफाई हो गया था और उसको पूरी तरह से लागू छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को कर दिया गया। उस समय अंतरिम गवर्नमेंट जो है, जो इसमें पंद्रह रिप्रेजेंटेटिव थे अलग अलग कम्युनिटीज़ और पार्टीज़ के, उन्होंने यहाँ पे शपथ भी ले रखी थी, जो कि दो सितंबर उन्नीस सौ छियालीस से ये अंतरिम गवर्नमेंट चली थी और ये कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के भी पार्ट थे लोग, जिसमें यहाँ पे नेहरू जी Prime Minister और डिप्टी Prime Minister के रूप में ये हमारे सरदार पटेल साहब होम मिनिस्टर भी थे ये, और तमाम और अलग अलग नेता यहाँ पे इन्वॉल्व थे, तो उनको लीडरशिप में रखा गया था। फिर उन्नीस सौ बावन का इलेक्शन हुआ, मतलब पहला भारत का जनरल इलेक्शन जिसमें कांग्रेस बड़े बहुमत के साथ जीती। ऑब्वियसली सिग्निफिकेंट इनके पास अच्छी खासी मेजोरिटी थी, नेशनल लेवल पे भी स्टेट लेवल पे भी बहुत सारी पार्टियां पार्टिसिपेट कर रही थी, लेकिन उनके पास इतना था नहीं कि वो कांग्रेस का मुकाबला कर पाएँ उस समय। उसके बाद उन्नीस सौ सत्तावन और बासठ का चुनाव हुआ, उसमें भी कांग्रेस बहुत बड़े बहुमत के साथ जीती। जैसे उन्नीस सौ सत्तावन का जो चुनाव था उसमें उन चार सौ चौरानवे में से चार तीन सौ इकहत्तर सीटें मिली, पैंतालीस परसेंट से सैंतालीस पॉइंट आठ प्रतिशत इनका वोट शेयर हो गया। और दूसरे नंबर पे जो कम्युनिस्ट पार्टी थी उससे पाँच गुना सीटें जीती थी भारत में कांग्रेस ने उस दौर में। उसके बाद उन्नीस सौ बासठ का जो चुनाव हुआ उस समय भी कांग्रेस ने बड़े मार्जिन से जीती, उसमें जनसंघ था, भारतीय जनसंघ और ये जो पार्टियां थी सोशलिस्ट कम्युनिस्ट, कई पार्टियां उसमें पार्टिसिपेट कर रही थी, लेफ्ट विंग राइट विंग, उन सबको यहाँ पे पछाड़ दिया एक तरह से। यहाँ पे नेहरू की सरकार बनी, लगातार तीन टर्म तक बनती रही। और उसके बाद क्या होता है कि एक आगे इशू जो होता है वो है कश्मीर इशू, जिसके ऊपर नेहरू जी का क्रिटिसिज्म भी होता है और काफ़ी कॉम्प्लेक्स इशू है। आप जानते हैं कि कश्मीर का क्या इशू था। बेसिकली भारत और पाकिस्तान दो देश बनना तय हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में कि भाई एक मुस्लिम आबादी वाला जिसमें मुस्लिम पॉपुलेशन ज़्यादा होगी वो पाकिस्तान का एरिया बनेगा और एक भारत। और जो स्टेट्स हैं, जो प्रिंसली स्टेट्स हैं, उनको ये हक रहेगा कि वो किसी भी स्टेट में मिल सकते हैं, वो चाहे भारत का पार्ट बने, चाहे वो पाकिस्तान का पार्ट बने, चाहे वो इंडिपेंडेंट रहे। बात रही कश्मीर की, तो कश्मीर में आबादी जो है वो एक एरिया में मुस्लिम आबादी ज़्यादा थी, एक में हिंदू, जम्मू में जब हिंदू आबादी ज़्यादा थी, एक तरफ से जो है बौद्ध आबादी भी थी एक क्षेत्र में। तो वहाँ का जो राजा था वो हिंदू था, हरि सिंह उसका नाम था, आपको पता होगा। तो कश्मीर इशू हुआ कि कश्मीर का जो शासक था हरि सिंह, वो किसी में भी नहीं मिलना चाहता था, ना भारत में ना पाकिस्तान में। उसने सोचा कि स्वतंत्र रहूंगा। उसी दौरान भारत और पाकिस्तान के जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन वाले जो डॉक्यूमेंट्स चल रहे थे कि जो जो इसमें साइन करेगा वो उस देश का पार्ट बन जाएगा। हरि सिंह ने अभी तक साइन नहीं किया था, लेकिन उसी दौरान पाकिस्तान ने और पाकिस्तान की जो ट्राइबल्स थे, जो उनकी आर्मी थी, उन्होंने सपोर्ट से उनकी सिविल ड्रेस में जो है आके बड़े नंबर पे उन्होंने जम्मू एंड कश्मीर पे अटैक कर दिया अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में, देश के आज़ाद होने के दो महीने बाद ही। अब भारत की सेना जो है उसको रिपल करने के लिए गई, लेकिन उसके लिए शर्त ये थी कि महाराजा हरि सिंह इस चीज़ पे साइन करें कि वो भारत का पार्ट बन बनने वाले हैं। तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पे साइन किया, उसके बाद कश्मीर भारत का पार्ट बन गया और उसके बाद भारत की सेना की ये जिम्मेदारी थी कि वो अपने क्षेत्र को, अपनी टेरिटरी को डिफेंड करे, और डिफेंड करने के लिए भारत की सेना गई और उन्होंने पूरी तरह से पाकिस्तान की उस ट्राइबल आर्मी को उनको भगा दिया, मार दिया, पीछे धकेल दिया। लेकिन फिर भी जम्मू कश्मीर का कुछ हिस्सा जो है उनके ऑक्यूपेशन में था। आप देखते हैं कि आपको मैं मैप में दिखाता हूँ, आपको चीज़ें तभी क्लियर होंगी। मैंने मैप कहाँ रह गया इसका भाई, ये भारत का मैप है, आप जानते हैं, ये जम्मू कश्मीर हमारा पूरा है। लेकिन सच्चाई में एडमिनिस्ट्रेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें और कंट्रोल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो आपको पता है कि ये वाला जो हिस्सा है रेड कलर का, इसमें पाकिस्तान ने इसको ऑक्यूपाई कर रखा है, जिसको हम पीओके कहते हैं, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, और इसको पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेट करता है। ये वाला जो हिस्सा है ये भी भारत का है। ये जो है ये चाइना को गिफ्ट कर दिया पाकिस्तान ने। ये सियाचिन वाला जो हिस्सा है भारत इसे गवर्न करता है, और ये सबसे ऊंचा वो जगह है जहाँ पे किसी देश की आर्मी रहती है और वो भारत की आर्मी है। ये अक्साई चीन वाला जो क्षेत्र है ये उन्नीस सौ बासठ में चाइना ने उसको इलीगली ऑक्यूपाई कर लिया था और भारत उस लड़ाई में हार गया था। इसको पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर कहता है, लेकिन ये है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, हम इसे पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर कहते हैं, और ये भारत का पूरा हिस्सा है। इसमें आप कोई सब जानते हैं कि ये भारत का हिस्सा है, लेकिन ये बना कैसे, हुआ क्या? अब बात यह है कि कश्मीर इशू के ऊपर नेहरू जी का क्रिटिसिज्म क्या होता है कि भाई देखिए ऐसा है कि भारत की आर्मी एडवांस पे थी उस समय, मतलब उनको बैकफुट पे धकेल दिया था कबायलियों को पाकिस्तान के, और भारत के पास ये मौका था कि उनको पूरा धकेल के पूरे कश्मीर के ऊपर भारत जो है कंट्रोल कर सकता था। लेकिन उसके बावजूद भी नेहरू जी ने क्या किया कि इस इशू को यूनाइटेड नेशन में लेके चली गई वो। और ऐसा क्यों हुआ? अब उस समय यूएस, सोवियत यूनियन ये सब तो भारत के पक्ष में थे, इस भारत के प्रति सिंपैथेटिक थे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तो अग्रेसर है, पाकिस्तान ने अटैक किया है तो पाकिस्तान का समर्थन नहीं करना चाहिए। लेकिन यूके, ब्रिटेन जो कि भारत के ऊपर रूल कर चुका था, उसका कहीं ना कहीं पाकिस्तान की तरफ भी सपोर्ट था। उस समय माउंटबेटन ने नेहरू जी को ये कहा और ब्रिटिश हुकूमत ने कहा कि आप इस मामले को यूनाइटेड नेशन में ले जाइए और वहाँ पे आपका जो है मामला उसको निपटाया जाएगा, तो ये बात हो जाएगी। और उस समय नेहरू जी जो है वो नॉन इस तरीके के इंटरनेशनल लीडरशिप में एक नेता बनना चाहते थे, बड़े नेता बनना चाहते थे, और उनका ये मानना था कि ठीक है भारत ने तो कोई गलती की नहीं है, पाकिस्तान जो है वो अग्रसर है तो हमारे पक्ष में फैसला आएगा। और ऐसा कुछ ज़्यादा हो नहीं पाया। यूनाइटेड नेशन में किसी चीज़ों के ज़्यादा हल हो पाते नहीं है, ये आप जानते हैं। यूनाइटेड नेशन ठीक है बात करता है, रेजोल्यूशन पास करता है, लेकिन कहाँ तक उसके रेजोल्यूशन को माना जाता है। अब इस चीज़ के लिए डिबेट आज भी होती है और उनके जो क्रिटिक हैं वो साफ साफ ये कहते हैं कि भाई देखिए ऐसा है कि नेहरू जी के पास पूरा मौका था कि हमने वो लड़ाई जीत ली थी और पाकिस्तान की सेना को, उन कबायलियों को हम पूरा पीओके से भी बाहर तक खदेड़ सकते थे। तो इतना सब होने के बाद सीज फायर क्यों किया और इस मामले को यूनाइटेड नेशन क्यों लेके गए?
यूनाइटेड नेशन लेके चले गए, सीज फायर हो गया। उसके बाद यूनाइटेड नेशन ने कुछ शर्तें कही, न भारत ने मानी न पाकिस्तान ने मानी। पहले पाकिस्तान के लिए शर्त थी कि आप अपनी यहाँ कबायलियों को हटाओ, फिर भारत अपनी आर्मी को हटाएगा, पुलिस इंस्टॉल करेगा। पाकिस्तान ने अपने कबायली हटाए नहीं, अपनी सेना को वहाँ से हटाए नहीं। तो ये सब चीज़ें हुई और उसका कोई सोल्यूशन नहीं निकला। वो इशू आज भी कॉम्प्लिकेटेड है। कॉम्प्लिकेटेड क्या है, पाकिस्तान इलीगली कश्मीर को ऑक्यूपाई करके बैठा है, यही तो बात है। तो ये बात आती है कि क्यों नहीं नेहरू जी ने उस समय सेना को पूरी छूट दी और उनको वहाँ से भगा दिया। जम्मू कश्मीर हमारा पूरा होता। लेकिन कुछ लोग जो उनके काउंटर व्यू करते हैं और नेहरू जी के समर्थक, उनका मानना है कि देखो मामला ऐसा हो गया था कि स्टेलमेंट पे आ गया था, हमारी सेना आगे नहीं बढ़ पा रही थी, उनकी इधर नहीं बढ़ पा रही थी, तो अब मामला ये था कि इसको कैसे भी कैसे सुलझाना है, इसलिए नेहरू जी जो है यूनाइटेड नेशन लेके चले गए मामले को। कुछ लोगों का यहाँ तक कहना है कि देखिए ऐसा है कि अगर नेहरू जी नहीं लेके जाते तो पाकिस्तान इसको लेके जाता, और पाकिस्तान लेके जाता तो भी यूनाइटेड नेशन में मामला जाना ही था। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि पाकिस्तान जो अग्रेसर था, जो कबायलियों को वहाँ पे भेज रहा था, उसके पास कोई हक नहीं था कि वो यूनाइटेड नेशन जाए अग्रेशन, इस तरीके का अग्रेशन करने के बाद। और भारत के पास सच में ऐसा मौका था उस समय कि कश्मीर को पूरी तरह से अपने कंट्रोल में ले सकता था। जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है वो भी पूरी तरह से भारत के कंट्रोल में होता अगर नेहरू जी ने आर्मी को और ज़्यादा छूट दी होती, कंप्लीटली ये इशू दे दिया होता कि आप आगे बढ़ो। और कुछ का ये भी मानना है कि देखिए उस समय भारत आज़ादी हुआ था और अभी भी कंट्रोल ब्रिटिशर्स का कहीं ना कहीं ब्रिटिश आर्मी के ऑफिसर्स जो हैं वो लीड में थे, तो ये मामला आगे बढ़ने वाला नहीं था और वो स्टेलमेंट ही रहता। बहुत सी बातें उसके बाद आती है। एक चाइना मामले के ऊपर भी नेहरू जी का काफ़ी क्रिटिसिज्म होता है कि चाइना के साथ उन्होंने रिश्ते जिस तरह से रखे और जिस तरह से वो ईजी गोइंग हो गए, उसकी वजह से भारत और चाइना के बीच में जो उन्नीस सौ बासठ का युद्ध हुआ उसमें भारत की हार हुई। क्यों हुई, क्या हुआ, उसकी बात करते हैं। तो भारत की आज़ादी के बाद से भारत जो है वो मेंटेन करने की कोशिश कर रहा था कॉर्डिनल रिलेशंस अपने नॉर्थर्न कंट्रीज़ के साथ। उस समय तिब्बत भी था, तिब्बत के साथ भी रिलेशंस हम मेंटेन कर रहे थे। उन्नीस सौ चौवन में पंचशील फाइव प्रिंसिपल पीसफुल कोएग्जिस्टेंस का जो है सिद्धांत के ऊपर हमने एक पैक्ट साइन किया था चाइना के साथ, और नेहरू जी गए थे और प्रॉपरली ये हुआ था कि हम एक दूसरे के आंतरिक मामलों में दखलंदाजी नहीं करेंगे, एक दूसरे की सीमाओं का और टेरिटरीज़ का सम्मान करेंगे, हम एक दूसरे के साथ पीसफुली कोएग्जिस्टेंस करेंगे। ठीक है, ये बात थी। अब चाइना ने आगे चल के क्या किया कि तिब्बत को ऑक्यूपाई कर लिया। तिब्बत में जो थे लोग वो तिब्बती रिफ्यूजी भारत की तरफ भागे। वहाँ पे बौद्ध धर्म को मानने वाले और ये लोग जो थे, जो नेशनलिस्ट थे और दलाई लामा वगैरह, वो भारत की तरफ शरण के लिए भागे। भारत ने ये कहा कि चलिए हम इस मामले में निगोशिएशन करने के लिए तैयार हैं, लेकिन चाइना इस चीज़ के लिए रेडी नहीं था। माओ जेदोंग एक बहुत ही अग्रेसिव रहता था।
वो तिब्बत को अपना पार्ट मानता था और वो कहता था कि नहीं नहीं भाई, हम मानते ही नहीं है, तिब्बत तो हमारा है, इसमें कोई भी क्या ही बोलेगा। दलाई लामा भारत में आ गए और भारत ने दलाई लामा को पॉलिटिकल असाइलम दे दिया। पॉलिटिकल असाइलम दे दिया, ये भी बात चाइना को खटक गई कि दलाई लामा तो हमारे लिए तो मुजरिम है, उसको असाइलम कैसे दे दिया। तो इसके बाद चीज़ें बिगड़ती गई, भारत और चीन के रिश्ते जो है बिगड़ते चले गए। 1960 में जो जाओ है, जाओ इंसलाई है, उसने ये कहा कि देखिए मैं आपको एक ऑफर देता हूँ, भारत को कहा कि अगर आप अक्साई चीन के ऊपर चाइना का क्लेम, अक्साई चीन के ऊपर जो है आप क्लेम जो है उसको त्याग दें तो चाइना जो है अरुणाचल पे अपना जो क्लेम है उसको त्याग देगा। देखिए बेसिकली क्या बात है कि देखिए दो एरिया में कॉन्फ्लिक्ट था, जो अक्साई चीन वाला इलाका है इसको भी चाइना कहता था ये हमारा है, लेकिन भारत का था। इधर अरुणाचल का भी कुछ हिस्सा इसको लगता था कि इसको साउथ तिब्बत कहता है कि ये भारत का नहीं है, ये तो तिब्बत का है और तिब्बत हमारा है तो ये भी हमारा है। तो इसने कहा कि ये जो है ये तो हमें दे दो, इसके बदले हम भारत को अरुणाचल दे देंगे। भारत ने मानने से मना कर दिया ऑब्वियसली, और अभी इस, इनका कंट्रोल है इसके ऊपर क्योंकि भारत उन्नीस सौ बासठ में लड़ाई हार गया था इसलिए। तो नेहरू जी ने इनके आइडिया को रिजेक्ट कर दिया, इनके ऑफर को कहा कि नहीं दोनों एरिया ही भारत के हैं और आपका क्लेम इसके ऊपर गलत है। उसके बाद चीज़ें ऐसी हुई कि भारत को पता नहीं था और गांधी जी ने नहीं सॉरी नेहरू जी ने इस चीज़ को थोड़ा सा ईजी ले लिया। उनको लग रहा था कि नहीं ये क्या है, चाइना हम पे अटैक थोड़ी करेगा, ऐसा थोड़ी होगा, हमारे साथ तो पंचशील सिद्धांत साइन किया है, हमारे साथ तो अच्छे रिश्ते ही हैं। तो भारत ने फॉरवर्ड पॉलिसी को अपनाया उस समय और भारत के जो ट्रूप्स थे वो पेट्रोलिंग करने के लिए बॉर्डर एरियाज पे जाने लग गए, अक्साई चीन और अरुणाचल वाले हिस्सों में उन एरियाज में जाने लग गए जो डिस्प्यूटेड थे एक तरह से, चाइना जिनको क्लेम कर रहा था उन पे चले गए, जिसकी वजह से रिलेशंस बिगड़ने लग गए। यहाँ पे ड्रिफ्ट एक तरह से रिफ्ट आने लग गया और भारत की आर्मी उस समय किसी युद्ध लड़ने के लिए तैयार नहीं थी और ये भारत की बहुत बड़ी गलती थी। उस समय नेहरू सरकार की ये बहुत बड़ी गलती थी कि भारत की आर्मी को किसी युद्ध के लिए तैयार नहीं किया गया। हालांकि उस समय देश आज़ाद हुए ज़्यादा समय नहीं हुआ था, लेकिन फिर भी बारह पंद्रह साल हो गए थे, तो भारत की आर्मी को इतना तो तैयार रहना चाहिए था कि किसी भी युद्ध के लिए वो अगर उसके बाहरी अटैक हो तो उससे वो निपट पाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। चाइना की आर्मी काफ़ी प्रिपेयर थी उस समय और चाइना की आर्मी के पास संख्या भी ज़्यादा थी, तो इसकी वजह से एक युद्ध हुआ और वो युद्ध जो है वो भारत के लिए बड़ा ही नुकसानदायक रहा। भारत उस लड़ाई में हार गया, भारत के तीन हज़ार से ज़्यादा सैनिक मारे गए और एक हज़ार से ज़्यादा इंजर्ड हो गए। और तकरीबन कुछ महीनों तक ये युद्ध चलने के बाद इक्कीस नवंबर को, कुछ टाइम चलने के बाद इक्कीस नवंबर को चाइना ने यूनिलेटरली सीज फायर कर दिया और भारत के लिए एक शर्मनाक घटना थी ये भारत की सरकार के लिए, और क्योंकि सेना को प्रॉपर इक्विपमेंट नहीं मिले, उनको तैयार नहीं किया गया और भारत की सेना हार गई, काफ़ी लोग मारे गए। और उन्होंने सीज फायर तब किया जो एरिया उनको चाहिए था वो लेने के बाद। और उस समय भारत ने यूएसए और यूएसएसआर से मदद की गुहार लगाई, लेकिन कोई आया नहीं और एलएसी से वो आगे आ गए बीस किलोमीटर तक। और उसके बाद उन्होंने कहा कि हम बीस किलोमीटर बाद में पीछे चले जाएंगे, लेकिन सब कुछ अपनी ही मर्जी से, चीन ने सब कुछ अपनी मर्जी से कहा, भारत के पास कुछ था ही नहीं कहने के लिए और इस लड़ाई में बुरी हार हुई। इसका रिजल्ट क्या रहा, इसका आफ्टरमैथ और क्या हुआ कि इसके बाद क्रिटिसिज्म मिला नेहरू की सरकार को कि इस तरह से आप कैसे कर सकते हैं, आपने भारत को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या किया।
क्या किया आपकी सरकार ने? के वी के कृष्णा मेनन जो उस समय डिफेंस मिनिस्टर थे उनको इस्तीफा देना पड़ा। उस समय राजेंद्र प्रसाद ने काफ़ी दबाव डाला कि इस्तीफा चाहिए मुझे इस आदमी का जो कि डिफेंस मिनिस्टर है, तो वो किया। उनका वो देना पड़ा कि उनको ब्लेम मिला इस चीज़ का कि आर्मी की प्रिपरेशन नहीं कराई उन्होंने। लेकिन वी के मेनन अकेले पे नहीं आती है बात, सारी सरकार पे आती है और सरकार की इसमें गलती थी, उसके लिए डिक्लेरेशन काफ़ी क्रिटिसिज्म होता है कि चाइना के इश्यूज़ को इशू को नेहरू जी अच्छे से नहीं संभाल पाए और भारत की उसके अंदर शर्मनाक हार भी हुई। 1961 में इस दौरान एक चीज़ हुई थी, गोवा को एनेक्स कर लिया था। गो उसके अलावा तो देखिए आप जानते हैं कि भारत का एकीकरण का जो काम है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल अच्छे से करके गए थे, लेकिन उनकी मृत्यु हो गई थी, गोवा बच गया था, गोवा पुर्तगालियों के कंट्रोल में था। और 1961 में भारत की सेना ने, पहले तो भारत सरकार ने कहा कि आप छोड़ के चले जाइए, अब हो गया है आपका, अब बहुत हो गया है आपने इंपीरियलिज्म और बहुत कॉलोनी कॉलोनी खेल लिया, आप जाइए यहाँ से, लेकिन वो माने नहीं। तो फिर भारत सरकार ने अपनी सेना को भेजा और उसके बाद उनको यहाँ से भागना पड़ा अपना बोरिया बिस्तर लेके। तो पुर्तगाली चले गए, इसके बाद गोवा भारत का पार्ट बना। उसके बाद अगर बात करें फॉरेन पॉलिसी की, तो फॉरेन पॉलिसी इंपॉर्टेंट पार्ट है और नेहरू खुद ही फॉरेन मिनिस्टर थे, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री उन्होंने अपने पास ही रखी थी प्रधानमंत्री रहते हुए। तो ये भी बात इंपॉर्टेंट है कि उन्होंने इसमें क्या किया, उन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण पॉलिसी अपनाई, नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी, जिसे नाम कह सकते हैं, नॉन अलाइन मूवमेंट था, इसके फाउंडिंग मेंबर थे वो। उन्होंने बेसिकली कहा कि एक जो कोल्ड वॉर का दौर चल रहा था, जिसमें एक तरफ था यूएसए और दूसरी तरफ था यूएसएसआर। यूएसए के साथी जो थे वो कैपिटलिज्म के सपोर्टक थे और यूएसएसआर का कम्युनिज्म के सपोर्ट समर्थक थे। रेड में कम्युनिस्ट नजर आ रहे हैं, ब्लू में आपको कैपिटलिस्ट नजर आ रहे हैं, और इनके बीच में आइडियोलॉजिकल मतभेद थे, आइडियोलॉजिकल वॉरफेयर था, जो इसकी वजह से प्रॉक्सी वॉर लड़ते थे दुनिया के अलग अलग देशों में अपनी अपनी विचारधारा को प्रमोट करने के लिए। तो भारत और कुछ अफ्रीका के देशों के लोगों ने ये सोचा कि इनकी लड़ाई में हम क्यों पिसें और हम क्यों आएँ, तो हम एक अलग मूवमेंट बनाते हैं जिसका नाम होगा नाम, नॉन अलाइनमेंट। ना तो हम यूएसए का साथ देंगे और ना ही यूएसएसआर का देंगे। ये बात इन्होंने कही और ये इनकी फॉरेन पॉलिसी का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा था और काफ़ी लोग इनको मानते थे, इंटरनेशनल लीडर के तौर पे इनकी एक अच्छी खासी पहचान हो गई। अब बात करते हैं इनकी गवर्नमेंट पॉलिसीज और इनके विजन की। तो इनको architect of modern Indian state कहा जाता है। क्यों? क्योंकि देखिए जब सुभाष चंद्र बोस जो हैं वो मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स से हट गए, जो कि एक बहुत ही बड़े नेता थे और वो भारत के प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति होते अगर वो वो इंडियन नेशनल आर्मी ने अगर वो लड़ाई जीत ली होती और कुछ उनके हिसाब से जो प्लानिंग की थी वो हो गई होती, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, तो वो हट गए। तो नेता के रूप में जो बड़े लीडर्स थे उनमें से कुछ नेता बचे, जिसमें एक jawaharlal nehru थे, पटेल थे, और उसके बाद पटेल साहब की डेथ हो गई 1950 में। तो नेहरू एक बड़े आइकॉनिक लीडर के रूप में उभर के आए, जिन्होंने आगे आने वाले 17 साल तक भारत के प्रधानमंत्री के पद को संभाला, गवर्न किया। तो इसलिए उनकी पॉलिसीज के आधार पर ही देश आगे बढ़ा। तो वही आर्किटेक्ट हुए ना भारत के लिए, आधुनिक भारत के निर्माणकर्ता के तौर पे उनको जाना गया कि अगले 17 साल तक जो आज़ाद भारत होगा उसकी कमान ये संभालेंगे। तो कैसे संभाली कमान को, इकोनॉमिक पॉलिसीज किस तरीके की थी?
आप जानते हैं कि कम्युनिज्म, कैपिटलिज्म जैसी इकोनॉमिक होती होती हैं, एक मिक्स इकोनॉमी भी होती है, बहुत सारी इकोनॉमी होती है, मैंने आपको पढ़ाया है ये सब चीज़ें उनमें। तो मिक्स इकोनॉमी के वर्जन को भारत ने अपनाया, एडवोकेट किया नेहरू की सरकार ने और नेहरू जी ने। उन्होंने कहा कि देखिए हमें इस तरीके का सरकार सिस्टम बनाना है जिसमें गवर्नमेंट कंट्रोल पब्लिक सेक्टर भी हो और साथ ही प्राइवेट सेक्टर भी को एग्जिस्ट करें। आप जानते हैं कि कम्युनिज्म में प्राइवेट सेक्टर नहीं होता, कैपिटलिज्म में पब्लिक सेक्टर नहीं होता, लेकिन मिक्स इकोनॉमी में दोनों सेक्टर हो सकते हैं। और पब्लिक सेक्टर में इन्होंने बड़ी इंडस्ट्रीज़ को, हैवी इंडस्ट्रीज़ जो थी, स्टील, आयरन, कोल, पावर, इनको रखा ताकि ये, क्योंकि ये देश से सोसाइटी से जुड़े हुए काफ़ी इंपॉर्टेंट मामले हैं, इनके ऊपर सरकार ने ध्यान दिया। और उसके अलावा कुछ स्मॉल इंडस्ट्री और बेसिक इंडस्ट्रीज़ को उनको जो है प्राइवेट सेक्टर में भी उनको छोड़ दे दी कि आप इन पे काम करो। उस समय भारत की जीडीपी जीएनपी 3.9 से 4 परसेंट के आसपास थी एनुअली, उन्नीस सौ पचास इक्यावन और उन्नीस सौ पैंसठ के दशक तक ये लगभग मान सकते हैं आप। उसके अलावा इंडस्ट्रीज इंडस्ट्रियल ग्रोथ जो है वो सात परसेंट के आसपास थी उन्नीस सौ पचास से पैंसठ के बीच में, जो कि ठीक ठाक थी, अच्छी थी, मान सकते हैं कि सेवन्थ लार्जेस्ट इंडस्ट्रियल कंट्री के तौर पे इंडिया आगे बढ़ रहा था उस समय, इस तरह से ग्रोथ के रेट के हिसाब से बता रहा हूँ मैं। लेकिन फिर भी जो नेहरू जी के क्रिटिसिज्म करने वाले लोग हैं वो ये कहते हैं कि देखिए नेहरू जी और उनकी पॉलिसीज़ ने भारत को कमज़ोर किया और भारत आयात ज़्यादा करता है, निर्यात ज़्यादा कम करता है, और ये उन पॉलिसीज़ का ही कारण था कि वो ज़्यादा जकड़ी हुई पॉलिसियाँ जिसे रखी, जिनकी वजह से देश दबाव में रहा। और इनका जो है काम जो है वो हटाना तब हुआ जब भारत ने एलपीजी रिफॉर्म्स उन्नीस सौ इक्यानवे में किए। उसके बाद धीरे धीरे अपनी इकोनॉमी को खोला तो भारत जो है वो डेवलप हुआ। तो कई लोगों का ऐसा मानना है कि हम उस स्पीड से ग्रो नहीं कर पाए जिस हिसाब से जापान, जर्मनी जैसे देश कर पाए, जो दूसरे विश्व युद्ध में पूरी तरह से बर्बाद भी हो गए थे, फिर भी उन्होंने अच्छे से ग्रोथ करी। लेकिन हर देश की अपनी चुनौतियाँ होती हैं, अपना सब कुछ होता है। हम कंपेयर करें जब जर्मनी जापान से तो कम की है, पाकिस्तान से कंपेयर करें तो बहुत ज़्यादा हमने ग्रोथ करी है। तो वो एक आप अपने अपने हिसाब से लोग चुन लेते हैं, कोई पाकिस्तान से कंपेयर कर लेता है, कोई जर्मनी से कर लेता है, लेकिन उससे करना नहीं चाहिए किसी से भी। हर देश की अपनी परिस्थितियाँ होती हैं। हाँ, उन पॉलिसीज़ के आधार पे उस समय के हिसाब से, रिक्वायरमेंट के हिसाब से अगर किसी ने सही कदम नहीं उठाया तो उसका क्रिटिसिज्म बनता है और वो किया जा सकता है, उसमें कोई दो राय नहीं है। एग्रीकल्चरल पॉलिसी की बात करें तो भारत में एग्रीकल्चरल के एग्रीयन रिफॉर्म्स की बहुत ज़रूरत थी, स्पेशली लैंड रिफॉर्म्स की बहुत ज़रूरत थी, क्योंकि भारत में आप जानते हैं कि लैंड होल्डिंग्स का एक ऐसा सिस्टम था, बड़े लैंडलॉर्ड्स थे, उनके पास बहुत ज़मीन थी और छोटे किसानों के पास जो कि मेनली काम करते थे उनके खेतों में, उनके पास ज़मीन नहीं थी, वो सिर्फ किराएदार की तरह उन ज़मीनों पर काम करते थे। तो उनको बेसिकली ये जो लैंड रिफॉर्म्स आए उनमें उनको लैंड ओनरशिप दी गई। लैंड ओनरशिप तो उनको दे दी गई, पूरी तरह से तो नहीं हुआ, रीडिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपर तरीके से नहीं हुआ, लेकिन लैंड होल्डर्स से उनकी ज़मीनें जो हैं, उनके जो राइट्स जाइंट्स लैंड होल्डर्स थे उनको अबोलिश कर दिया गया, कि जो जमींदारी प्रथा थी उसको अबोलिश कर दिया गया। कुछ जगहों पे ये पूरी तरह से नहीं लगी, लागू हुई, कुछ जगहों पे केरला वगैरह में और जगहों पे शुरुआत हुई थी इसकी, नौवीं अनुसूची वगैरह लेके आए गए इसके लिए और प्रॉपर तरीके से इसको अपनाया गया। उसमें एग्रीकल्चर प्रोडक्शन जो 1960 के दशक में कुछ बढ़ा, उस समय कुछ ऐसी चीज़ें भी हुई, मानसून जो है फेल हो गए और कुछ भूखमरी ऐसी स्थिति भी आ गई थी, फूड शॉर्टेज वगैरह हो गया था। लेकिन उसी दौर में फिर 1960 के बाद ग्रीन रिवॉल्यूशन भी आया। ग्रीन रिवॉल्यूशन क्यों आया? ग्रीन रिवॉल्यूशन जो है दुनिया भर में अलग अलग जगहों पे एग्रीकल्चर के ऊपर इंडस्ट्रीज मेहनत की जा रही थी, रिसर्च हो रही थी, एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ हो रही थी। भारत में भी एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ को इस्टेब्लिश किया गया उन्हीं मॉडल्स की तर्ज पे जिसमें यूएसए वगैरह में जिस तरह से बन रही थी। तो एग्रीकल्चर के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए मैक्सिको, फिलीपींस में जिस तरीके के आइडियाज़ पे काम किया गया उसे भारत में भी किए गए, जिससे क्रॉप प्रोडक्शन जो है वो बढ़ा। इसी को हरित क्रांति कहते हैं, जिसके बाद धीरे धीरे देश जो है वो सक्षम बना, आत्मनिर्भर बना कि हमारी फूड चेन जो है, फूड जो है उसकी शॉर्टेज ना रहे कम से कम। ठीक है, ये नेहरू जी की पॉलिसीज हो गई। अब बात करते हैं कि नेहरू जी की डेथ और उससे पहले उनके ऊपर कुछ असैसिनेशन अटेम्प्ट भी हुए थे। नेहरू जी के ऊपर टोटल पाँच बार अटेम्प्ट हुए हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में एक बार नॉर्थ वेस्ट के फ्रंटियर के ऊपर पाकिस्तान की साइड वो जा रहे थे कार में, तब उनके ऊपर अटैक हुआ, उनको मारने की कोशिश की गई। दूसरा अटेम्प्ट उनको एक बार एक रिक्शा पुलर ने नागपुर में किया था 1955 में, जिसका नाम था बाबूराव लक्ष्मण कोलचे। और तीसरा अटेम्प्ट जो है वो सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी के द्वारा किया गया। ऐसा कहा जाता है कि अमेरिका की जो सीआईए है उसने भी प्लॉट किया था कि उनको मारने की मारेंगे। और क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं यूएसएसआर की तरफ झुके हुए थे। भारत एनएम का मेंबर था, नॉन अलाइनमेंट का, लेकिन फिर भी भारत की सोशलिस्ट पॉलिसीज़ के वजह से, नेहरू के सोशलिस्ट और मार्क्सिज्म आइडियाज़ की तरफ झुके होने की वजह से भारत थोड़ा सा यूएसएसआर की तरफ झुका हुआ था। उसके बाद बात आती है फोर्थ अटेम्प्ट की, तो वो बॉम्बे में उन्नीस सौ छप्पन में हुआ। फिफ्थ अटेम्प्ट जो है वो एक बॉम्बिंग, फेल्ड बॉम्बिंग अटेम्प्ट थी जो कि महाराष्ट्र में उन्नीस सौ इकसठ में हुआ। बेसिकली पांच अटेम्प्ट हुए लेकिन पांचों फेल्ड थी और उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचा, उनके पास अच्छी खासी सिक्योरिटी थी और वो भारत के प्रधानमंत्री थे, बचे। हालांकि आगे चल के उनकी बेटी और उनके दामाद, उनके पोत जो नाती थे, सॉरी दामाद नहीं नाती, उनकी बेटी इंदिरा गांधी को और उनके नाती राजीव गांधी को आगे चल के टारगेट किया गया, उनका असैसिनेशन जरूर हुआ भारत में, लेकिन नेहरू जी बच गए इस चीज़ से, पहले प्रधानमंत्री बच गए। और उसके बाद उन्नीस सौ बासठ में जब वॉर हारा था भारत, उसके बाद से उनकी हेल्थ खराब होने लग गई थी और उन्होंने कुछ महीने कश्मीर में बिताए उन्नीस सौ तिरसठ तक। उसके बाद वो देहरादून रिटर्न आ गए और उसके बाद एक दिन उन्होंने 26 मई उन्नीस सौ चौंसठ को कंप्लेन करी अपने डॉक्टर से, कहा कि उनको चेस्ट में पेन हो रहा है, बैक में पेन हो रहा है, ये बात कही उन्होंने। उसके बाद कोलैप्स हो गए, अचानक से गिर गए, बेहोश हो गए, बेसुध हो गए, उनको एडमिट किया गया बेसिकली। और अगले ही दिन 27 मई को उनको हार्ट अटैक आया और हार्ट अटैक की वजह से उनकी डेथ हो गई। और jawaharlal nehru को की बॉडी को ट्राई कलर में लपेट के पब्लिक व्यूइंग के लिए रखा गया। काफ़ी जनता आई अपने प्रधानमंत्री के अंतिम दर्शन करने के लिए और यहाँ से एक युग का एक तरह से आप अंत कह सकते हैं कि शांतिवन में 28 मई को उनको क्रिमेट किया गया। उसके बाद बहुत सारे लोग उनको देखने के लिए आए थे दिल्ली की गलियों में और क्रिमेशन ग्राउंड में भी। तो ये थे नेहरू जी, उनकी अपनी लिगेसी है भारत के पहले प्रधानमंत्री के तौर पे, एक स्वतंत्रता सेनानी के रूप में।
उनका क्रिटिसिज्म हो या उनकी लिगेसी हो या उनकी कुछ भी बात हो, नेहरू जी हमेशा चर्चा में रहते हैं भारत की राजनीति में। इतने साल बीतने के बाद भी आज उनका जन्मदिन है, जन्मदिन है, जन्मदिवस है, तो भारत के पहले प्रधानमंत्री को याद करते हुए उनको नमन करते हैं हम। उन्होंने हमारे देश को लीड किया, हमारे देश की आज़ादी की लड़ाई में उन्होंने योगदान निभाया। तो यही है इस वीडियो का अंत। और इनकी कुछ किताबें भी हैं, जैसे उन्होंने लिखी letters to letters from a father to daughter, जो ये बुक लिखी इन्होंने थे, और एक glimpse of the world's history jawaharlal nehru, jawaharlal nehru the discovery of India and autobiography jawaharlal nehru, ये बुक्स हैं इनकी जो आप देख सकते हैं। ये पेंगुइन पब्लिकेशन छापता है, तो इनमें भी आप पढ़ सकते हैं उनके बारे में जो उन्होंने कुछ खुद लिखी हैं चीज़ें। और Success Plus Academy की एप्लीकेशन और इसके जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनके साथ जुड़ सकते हैं। एप्लीकेशन पे आपको इन वीडियोस की पीडीएफ मिलेगी, इनसे रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, साथ ही Success Plus Academy के प्रीमियम कोर्सेज भी मिलते हैं यहाँ पे। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप एग्जाम्स से रिलेटेड यहाँ पे कोर्सेज के साथ साथ टेस्ट सीरीज़ भी दे सकते हैं, और बहुत सारी टेस्ट सीरीज़ अभी रिसेंटली अपलोड हुई हैं, एसएससी, यूपीएससी, यूजीसी नेट, ये सभी टेस्ट सीरीज़ हैं जो कि अभी बहुत सारे ऑफर्स में मिल रही हैं आपको, तो वो जाके आप विजिट कर सकते हैं, आप अपनी तैयारी के हिसाब से उनको अप्लाई कर सकते हैं। So thank you so much for watching this video. Have a good day. See you next class.